हाँ जी बच्चे पार्टी, कैसे हैं आप सब? हम्म, अच्छे हैं? बिल्कुल अच्छे हैं, पता है मुझे। ठीक है, हर बार की तरह। कैसे पता है? आपके कमेंट्स देख के पता है। हम्म, अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हो आप सभी, देख के बहुत अच्छा लगता है कि हाँ पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है। तो क्या चैप्टर शुरू करेंगे आज हम? आज हम अपना नया चैप्टर शुरू करेंगे, ठीक है। लेकिन शुरू करने से पहले मैं बता देती हूँ कि बच्चा पार्टी, मैं हूँ आपकी बायोलॉजी टीचर विजेता, और हम यहाँ क्या पढ़ रहे हैं? बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, है ना? तभी तो बायोलॉजी टीचर हूँ। ठीक है, तो आज हम अपना नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, और क्या नाम है हमारे चैप्टर का? मानव जनन, यानी कि Human Reproduction. ठीक है, इससे पहले कौन सा चैप्टर पढ़ा था हमने? इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? जनन पढ़ा था, लेकिन किसमें? पुष्पी पादपों में पढ़ा था। ठीक है, अभी हमें किसमें पढ़ना है? मानव में पढ़ना है जनन हमको। हम्म, तो आज जो हमारा बेसिकली जो मेन टॉपिक है, आज हम बात करेंगे नर जनन तंत्र की संरचना के ऊपर। ठीक है, क्योंकि जो चैप्टर है ये क्या है, बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइडेड है। ठीक है, तो आज हम अपना पहला पार्ट उठाएंगे। ठीक है, वो पार्ट ये है। ओके, लेकिन बच्चा पार्टी, क्लास शुरू करने से पहले आप ये चीजें जान, जान लीजिए कि ये जो चैप्टर है कोई हंसी मजाक का चैप्टर नहीं है बेसिकली। ठीक है, इस चीज को ना आपको समझना है। क्यों समझना है? क्योंकि बेटा ये क्या है, ये हमारा शरीर है। ठीक है, और जब हमको हमारे शरीर के बारे में ही नहीं पता होगा तो किसके बारे में पता होगा? हाँ, तो मजाक को थोड़ा सा साइड में रख के ना थोड़ी सी सीरियसनेस अपने साथ लेकर आओ, इस चैप्टर को समझो, अपने शरीर को समझो। हम्म, अब आपने बायोलॉजी ली है तो आपको पता होना चाहिए कि भाई हमारा शरीर है तो ये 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 ऑर्गन्स हमारे शरीर में है, इसका ये काम है, ये ऐसे वर्क करता है, हर चीज पता होनी चाहिए। और कल को आप, आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है, प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आप लोग मतलब क्लियर कर लिया नीट का एग्जाम, ठीक है, तो क्या होगा? डॉक्टर बनोगे, डॉक्टर बनोगे, एमबीबीएस करोगे। जब एमबीबीएस करोगे आप तो यही सब चीजें आपको पता होनी चाहिए ना, बेसिक चीजें। क्या करोगे वहां जाके? वहां जाके भी खी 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 क्या करोगे? नहीं करोगे ना। क्या करोगे वहां जाके? वहां जाके भी हमको क्या है, पढ़ाई करनी है ना हमारे ह्यूमन बॉडी के ऊपर। फिर कल को डॉक्टर बन जाओगे, हम्म, डॉक्टर बन जाओगे तो अपने मरीज को क्या समझाओगे आप कि अरे मैं तो हंसी, मैं तो वहां पे हंसता था, मैंने तो पढ़ाई नहीं करी, ऐसा थोड़ी बोलोगे। हाँ, तो इसीलिए इतने दूर का सोचो कि जब हम डॉक्टर बन जाएंगे तो अपने पेशेंट्स को हम क्या समझाएंगे कि आपको ये बीमारी है, ये दिक्कत है, इसमें ये होता है, इसमें वो होता है। हम्म, तो इसीलिए इस चैप्टर में आपको थोड़ा सा सीरियस होके चीजों को समझना है। ये चैप्टर दिखने में बहुत टफ है, लेकिन अगर आप अच्छे से पढ़ोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, ओके बच्चा पार्टी, तो चलो हम लोग शुरू करते हैं अपना चैप्टर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम क्या बात करेंगे आज चैप्टर में?
सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखेंगे कि ओके ये इंट्रोडक्शन है चैप्टर का। फिर नर जनन तंत्र की संरचना के बारे में जानेंगे कि अच्छा ये इसका स्ट्रक्चर है, और उसके बाद उसके उसके भागों को देखेंगे कि इसके कौन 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 से पार्ट हैं। हम्म ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो हम बात करते हैं मानव जनन के बारे में, ठीक है। तो आ, अगर हम मानव जनन के बारे में बात करते हैं तो आप क्या बोलोगे? जनन मतलब मानव क्या होता है? हाँ, ह्यूमन, ठीक है। जनन क्या हो गया? रिप्रोडक्शन, ठीक है, रिप्रोडक्शन हो गया। हम्म यानी कि ह्यूमंस में जो रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। अब जब ह्यूमंस में रिप्रोडक्शन ही नहीं होगा तो भाई साहब फैमिली कैसे बनेगी? हाँ, रिप्रोडक्शन बहुत जरूरी है, नेसेसरी है ये, वरना हमारी जो स्पीशीज है, हमारी प्रजाति है, वो आगे कैसे बढ़ेगी? बेसिक चीज तो ये है, रिप्रोडक्शन का नीड क्यों है, ठीक है। री और प्रोडक्शन, री मतलब दोबारा, हाँ, और प्रोडक्शन मतलब बनाना, अपने जैसी ही चीज को बार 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 बनाना। अब हम अगर इंसान है तो क्या होता है, हम इंसान इंसान को ही तो बनाते हैं ना। जो कुत्ते बिल्ली होते हैं वो अपने जैसे बच्चे पैदा करते हैं। हाँ, अगर सूरजमुखी का पेड़ तो वो अपने जैसा ही पैदा करेगा ना, बेसिकली यही होता है। तो ये होता है रिप्रोडक्शन, ठीक है, ओके। तो रिप्रोडक्शन में एक चीज आती है किशोर अवस्था। किशोर अवस्था, हाँ, किशोर अवस्था, या इसको दूसरा क्या नाम बोलते हैं हम? यौवन अवस्था बोलते हैं, हाँ, या फिर यौवन, यौवन अवस्था, ठीक है, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम? प्यूबर्टी, ठीक है। इंग्लिश में क्या बोला हमने इसको? प्यूबर्टी बोला, ठीक है। अब ये किन में देखी जाती है बेटा? ये अभी आपकी एज है प्यूबर्टी वाली, ठीक है, 11 से 19 साल की जो एज होती है, 11 से 19 साल की जो एज होती है वो क्या होती है? किशोर अवस्था होती है, ठीक है। हम्म इसके बारे में एडोलसेंस पढ़ा था ना हम लोगों ने एट्थ क्लास में, हाँ याद है? तो बस बेसिकली वही चीजें हैं जो यहाँ कंक्लूजन में आनी है, ठीक है। किशोर अवस्था क्या होती है, ओके। तो यहाँ पर क्या होता है, हम्म यहाँ पर एक जो लड़का होता है और एक जो लड़की होती है उसके शरीर में बहुत सारे अंतर आ जाते हैं। हाँ, जैसे अगर हम लड़कों की बात करते हैं तो उनकी दाढ़ी मूछ आ जाती है, आवाज भारी हो जाती है, एडम एप्पल जो होता है यहाँ पर, हाँ, उसकी वजह से आवाज भारी हो जाती है, वो किसी किसी का बाहर दिखने लग जाता है। हाँ, लड़कियों में क्या होता है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है, जो अपना हिप्स पोर्शन है वो थोड़ा सा मतलब इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज मेंस्ट्रुएशन साइकिल, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है ना।
ओके, तो इसमें ये होता है। उसके बाद अगर हम कहें कि ये जो सारे कैरेक्टर्स मैंने आपको बताए ये क्या थे, ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स थे, जो बेसिकली जब प्यूबर्टी होती है तो एक लड़के और लड़की में ये डिफरेंसेस आ जाते हैं कि अच्छा अगर ये कैरेक्टर्स आए तो इसका मतलब ये लड़का है और ये कैरेक्टर्स हैं तो वो लड़की में होंगे। करेक्ट, बिल्कुल क्लियर यहाँ तक। चलो आगे बढ़े। हम्म, तो बेसिकली ये क्या हमारा मानव जनन है। अगर मानव जनन नहीं होगा तो सोचिए जो हमारी जनरेशन है वो आगे कैसे बढ़ेगी। तो बेसिकली जो रिप्रोडक्शन है वो बहुत जरूरी है इस अर्थ के ऊपर अपनी स्पीशीज को बनाए रखने के लिए। हम्म, चाहे वो हम हैं, जानवर हैं, पेड़ पौधे हैं, कोई भी है, सबके लिए रिप्रोडक्शन बहुत जरूरी है। लेकिन बेसिकली यहाँ हमें किसके बारे में पढ़ना है, मानव के बारे में पढ़ना है, ठीक है, हमारे बारे में पढ़ना है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं जनन तंत्र की, ठीक है। तो अम, जनन क्या हुआ, जनन तंत्र क्या हुआ? हम्म, जनन तंत्र का मतलब क्या हुआ बताओ? रिप्रोडक्शन, हम्म, रिप्रोडक्शन सिस्टम, ठीक है, या फिर रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है। अब अच्छा ठीक है, हम यहाँ से शुरुआत करते हैं कि सपोज करो ये एक सेल है, हाँ ये एक सेल है, खूब सारी सेल मिलके, यानी कि ये सेल जो ये कोशिका, ये क्या करती है, खूब सारी मिलके क्या बनाती है, इसने बनाया टिश्यू, यानी कि ऊतक बनाया, ठीक है। अब खूब सारे ऊतक मिलके क्या बनाते हैं, हाँ खूब सारे ऊतक मिलके क्या बनाएंगे, ऑर्गन बनाएंगे, ठीक है। ऑर्गन बनाते हैं, चलो ऑर्गन क्या, हम्म ऑर्गन जैसे हमारा ब्रेन हो गया, ठीक है, किडनी हो गई, ये बना ऑर्गन। ऑर्गन जैसे किडनी हुई है ना, ब्रेन हुआ, लीवर है, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब क्या है हमारे ऑर्गन है। अब ये जो ऑर्गन होते हैं, ये जो ऑर्गन है, इनसे मिलके, ऑर्गन मतलब अंग, हाँ ये जो अंग है, ये सारे अंग जो हमारे शरीर में है, ये मिलके क्या बनाते हैं, हम्म, अंग तंत्र, यानी कि ऑर्गन सिस्टम, ठीक है। क्या बनाया, ऑर्गन सिस्टम बनाया इन सबने, अंग तंत्र बनाया, ठीक है। अब तंत्र क्या होता है, सिस्टम होता है। हम्म? हमारी बॉडी में बहुत सारे तंत्र हैं, बहुत सारे, कौन कौन से, अब श्वसन तंत्र ले लो आप, पाचन तंत्र ले लो आप, ठीक है। और बिल्कुल इसी तरीके से एक और तंत्र है जिसको हम बोलते हैं जनन तंत्र, ठीक है, जनन तंत्र। तो बेसिकली हम कौन से तंत्र की बात करने जा रहे हैं? जनन तंत्र की, यानी कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करने जा रहे हैं हम। करेक्ट, बिल्कुल, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलो इसको आगे बढ़ने से पहले एक चीज ध्यान में रखो कि जो हम मानव होते हैं वो कौन होते हैं? जो हम मानव होते हैं, हम्म, कौन होते हैं मानव? बताओ, हम क्या होते हैं? यूनिसेक्सुअल होते हैं। यूनिसेक्सुअल, हाँ, यूनिसेक्सुअल का मतलब क्या होता है? एक लिंगी प्राणी। हाँ, एक लिंगी प्राणी मतलब कि आ, मेल और फीमेल। ये हमारी फीमेल है, हम्म, ये हमारा मेल है। ठीक है, तो हम कौन है? एक लिंगी प्राणी है, यूनिसेक्सुअल है हम लोग। हमारे शरीर में सिर्फ एक ही सेक्स पाया जाता है, ठीक है, या तो मेल या फीमेल। ठीक है, हम्म, दूसरी बात आपको क्या याद रखनी है? पहला तो ये हो गया यूनिसेक्सुअल, दूसरा क्या होगा? हाँ, दूसरा होगा sexual dimorphism. Sexual dimorphism, sexual dimorphism का मतलब क्या होता है? हाँ बताइए, बताइए जल्दी से। मानव लैंगिक, लैंगिक द्यु क्या होता है बताइए? द्विरूपता। अभी तक कमेंट नहीं आया। हाँ, मानव लैंगिक द्विरूपता, जिसका मतलब है कि एक नर और एक मादा का शरीर अलग-अलग होगा, दोनों में विभिन्नताएं होंगी, दोनों एक दूसरे से बहुत अलग होंगे। ठीक है, इसका मतलब ये होता है। ओके, तो बेसिकली ये जनन तंत्र में यही है। हम्म, तो जनन तंत्र की अगर डेफिनेशन बोलूं तो आप क्या बोलोगे? हम्म, तो आप कह सकते हो कि किसी जीव के शरीर के विभिन्न अंगों और ग्रंथियों का वो समूह जो, जो क्या करता है, जनन में सहायता करता है, क्या कहलाता है वो? हम्म, जनन तंत्र कहलाता है। ठीक है, हम्म, चलो ओके, आगे बढ़ते हैं।
चलो अब यहाँ पे बात करते हैं जनन तंत्र के प्रकार। तो बच्चा जनन तंत्र जो है दो प्रकार का होता है, हम्म इसके दो प्रकार होते हैं, ठीक, इसके दो प्रकार होते हैं। पहला क्या हो गया? नर जनन तंत्र, ठीक है, और दूसरा क्या हो गया? मादा जनन तंत्र, ठीक है। अब ये जो नर जनन तंत्र होता है इसको इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? हम्म इसको बोलते हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, करेक्ट बिल्कुल। और मादा जनन तंत्र को क्या कहेंगे हम? फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, करेक्ट है बिल्कुल। ये आपको हिंदी के साथ साथ इंग्लिश के टर्म्स की भी नॉलेज रखनी है, याद रखिएगा बिल्कुल, ठीक है, क्योंकि कभी कभी क्या होगा कि आपसे हो सकता है बोल दे नर जनन तंत्र की जगह हिंदी में लिखा हुआ हो कि भाई मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम क्या होता है, ठीक है, इसकी संरचना बनाओ, इसका स्ट्रक्चर बनाओ। क्या करोगे फिर? अरे मैम आपने तो मैं बताया नहीं था कि भाई नर जनन तंत्र को जो है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी कहते हैं। तो पता है मैं क्या कहूंगी, जाके देखो प्रीवियस लेक्चर्स में लिखा है मैंने इंग्लिश में, आपने नहीं पढ़ा, समझ रहे हो? इसलिए क्या करना है, इंग्लिश के जो टर्म्स है ये आपको याद रखने हैं, हम्म भूलना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो आज क्या करना है अपने को, तो आज हमको बेसिकली इसी के बारे में पढ़ना है, ठीक है। क्या करना है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में आज हमको बात करनी है। इतना हार्ड टॉपिक नहीं है, बहुत इजी बहुत सिंपल सा है, हमारा ही शरीर है, अपने शरीर के बारे में बात करने में कोई शर्म नहीं है, कोई हंसी नहीं है, है ना? ठीक है, चलो आगे बढ़ाते हैं गाड़ी और बात करते हैं हम नर जनन तंत्र के बारे में। हाँ ओके, तो देखो नर जनन तंत्र में ये तीन चीजों में डिवाइड होता है, प्राथमिक जनन अंग, ठीक है, प्राथमिक, सहायक और सहायक ग्रंथि। ये तीन चीजें होती हैं जो नर जनन अंग तंत्र में पाई जाती हैं, ठीक है। प्राथमिक क्या होगी? प्राइमरी, ठीक है, जो जरूरी है। सहायक क्या हो गया? हेल्पिंग जो कर रही है, ठीक है, अंग मतलब ऑर्गन जो है, हेल्पिंग ऑर्गन, ठीक। और सहायक ग्रंथि क्या हो गई? हेल्पिंग ग्लैंड्स, ठीक है। हम्म चलो फिर प्राथमिक जनन अंग क्या होता है हमारा, बताओ क्या होता है हमारा?
अरे बच्चा वृषण, ठीक है। वृषण क्या होता है? प्राथमिक जनन अंग होता है, इसके बिना कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। फिर सहायक जनन अंग कौन से हुए हमारे? जल्दी जल्दी बताओ कमेंट्स में कौन से हुए। हाँ, तब तक मैं यहाँ लिखती हूँ। तो सबसे पहले क्या होगा? वृषण। वृषण क्या होगा? आ, जल्दी बताओ। वृषण वाहिका, ठीक है। फिर क्या आता है? शुक्र वाहिनी, ठीक है। और क्या है? शुक्रवाहक, हाँ शुक्रवाहक। फिर क्या है? अधिवृषण, हाँ अधिवृषण, ठीक है। फिर क्या आता है? शुक्राशय, हाँ शुक, शुक, शुक्राशय, ठीक है। हो जाता है कभी कभी सा और शा में बोलने में, ठीक है, हंसना मत। चलो, ये क्या हमारे सहायक जनन अंग है, ठीक है। वृषण में क्या हुआ? हमारा जो स्पर्म होता है, ठीक है, वीर्य जो होता है वो यहाँ बनता है, ठीक है, यहाँ पे हो गया, ठीक है। उसके बाद ये सारी वो चीजें हैं जो इसको उसके शरीर से बाहर निकालने में हेल्प करती है। सोचो इन सारी चीजों की वजह से वो बनता तो किसमें है? वृषण में बन रहा है, ठीक है। लेकिन ये जो सारी चीजें क्या कर रही है, उसको बाहर इन सबसे होकर गुजरना है, ठीक है। फिर लास्ट में आता है सहायक ग्रंथि। तो बच्चा जो सहायक ग्रंथि है वो कौन सी है? हाँ, तो सहायक ग्रंथि हमारी है कौन सी है? प्रोस्टेट, प्रोस्टेट, ठीक है, ग्रंथि। और दूसरी कौन सी हो गई हमारी? हाँ, बल्बो, बल्बो यूरेथ्रिल, ठीक है। तो बेसिकली ये तीन भागों में डिवाइड होकर नर जनन तंत्र काम कर रहा है इन तीनों में। चलो अब ये जो सारी चीजें हैं देखते हैं क्या है। हम्म, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है ना अभी? डाउट हो तो भी पूछ लेना, ठीक है। चलो चलो अब बात करते हैं हम नर जनन तंत्र के भाग और संरचना कि भाई साहब इसके जो पार्ट्स हैं वो कौन सा है और उनकी स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है। एक एक करके फटाफट देख लेते हैं क्योंकि उसके बाद हमको बहुत जरूरी काम करना है इससे आगे।
स्लोली स्लोली चलेंगे तो समझ में कुछ नहीं आएगा, और ज्यादा तेज भागेंगे तब भी समझ में कुछ नहीं आएगा। हमको बिल्कुल नॉर्मल होके चलना है। हाँ हम्म चलो, तो सबसे पहले कौन सा आता है हमारे पास? वृषण कोश आता है, ठीक है। सबसे पहला, सबसे पहला जो भाग हुआ वो हमारा वृषण कोश हुआ, ठीक है, यानी कि स्कॉटम हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद आता है एक जोड़ी वृषण यानी कि टेस्टिस। इस वृषण कोश के अंदर क्या होता है? वृषण होता है। हाँ, फिर क्या आता है? एक जोड़ी अधिवृषण यानी कि एपी एपिडिडाइडिमिस, ये जो होता है वो इससे लगा हुआ होता है। हम्म फिर आता है एक जोड़ी शुक्रवाहिनियां, जो क्या करती है? जो स्पर्म्स को लेती हैं और जाती हैं यहां से। हाँ, फिर मूत्र मार्ग, ठीक है, जहां से यूरिन क्या होता है? पास होता है। फिर क्या आता है? शिश्न यानी कि पीनस, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या है? पूरा भाग है, ठीक है। ये पूरे भागों से क्या होता है? नर जनन तंत्र बनता है इनसे मिलके। ओके, चलो इनको फटाफट हम जल्दी से देख लेते हैं कि एक्चुअली में ये सब चीजें क्या है। हाँ देखो, समझोगे तो इंटरेस्ट भी आएगा, हाँ, और जब तक इंटरेस्ट नहीं आएगा ना आप समझ नहीं पाओगे। तो अल्टीमेटली आपको क्या करना है? इंटरेस्ट लाना है इसमें पढ़ने के लिए। क्यों इंटरेस्ट लाना है? क्योंकि भाई अपने शरीर के बारे में जानने में क्या दिक्कत है, हमें पता होना चाहिए ना हमारे शरीर में क्या क्या है। हाँ ठीक है ना। हम्म चलो उसके बाद हमारे पास आता है सहायक जनन ग्रंथियां भी आती हैं, हम तो इन्हें भूल ही गए, लास्ट में बची थी ये तो, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं? एक्सेसरी सेक्स ग्लैंड्स कहते हैं, ठीक है। ओके चलो अब एक एक करके देख लेते हैं। नर जनन तंत्र, हम्म उफ, ये है हमारा नर जनन तंत्र। जो भी अभी हमने पीछे पार्ट्स पढ़े थे ना, वो सारे पार्ट्स ये रहे, ठीक है। चलो इनको बता देते हैं हम ये क्या पार्ट्स हैं। हम्म तो जी सबसे पहले अगर हम your, यूरेटर की बात करते हैं, हाँ, तो यूरेटर क्या होता है हमारा? ये होता है मूत्र वाहिनी, ठीक है। क्या हुआ ये? मूत्र वाहिनी, यूरेटर, ठीक है। फिर हमारा ब्लैडर आ गया। हम्म चलो ब्लैडर क्या होता है? जहां पे यूरिन इकट्ठा होता है, हम्म उसे ब्लैडर कहते हैं। फिर आता है सेमिनल वेसिकल। हाँ, सेमिनल वेसिकल क्या होता है हमारा, बताओ क्या होता है सेमिनल वेसिकल, जल्दी बताओ क्या हुआ। सेमिनल वेसिकल होता है शुक्राशय, हम्म, शुक्राशय, ठीक है। फिर आता है हमारा यूरेथ्रा, तो यूरेथ्रा को क्या कहते हैं हम? मूत्र मार्ग। देखो ये मूत्र वाहिनी है, मतलब जिसमें ये यूरिन को क्या कर रही है, लेके जा रही है, हाँ। और ये क्या है? मूत्र मार्ग है, यानी कि रास्ता जहां से यूरिन पास होगा, करेक्ट, बिल्कुल। हम्म। फिर ये है आपका इरेक्टाइल टिश्यू, ठीक है, क्या है ये? इरेक्टाइल टिश्यू है ये, ठीक है। इसको क्या बोलोगे आप इरेक्टाइल टिश्यू को? इसको बोलोगे आप स्तंभन, स्तंभन ऊतक, ठीक है, स्तंभन ऊतक बोलोगे। फिर हमारे पास आता है वास डिफरेंस, ठीक है, ये क्या है? हम्म, ठीक है। फिर हमारे पास क्या है, चलो ये सब आ गया, और क्या बचा? देखो प्रोस्टेट ग्लैंड क्या होता है? प्रोस्टेट ग्लैंड ही होता है। ये बल्बोरेथ्रल ग्लैंड क्या होता है, जो हमने अभी बात करी थी, हाँ, बल्बोरेथ्रल ग्लैंड अभी हमने इसके बारे में बात की, ये वही होता है। फिर एपिडाइडिमिस क्या होता है? देखो अधिवृषण, ठीक है, अधिवृषण, ठीक है। टेस्टिकल क्या हो गए? वृषण हो गया ये, है ना। और पीनस क्या हो गया? शिशन, ठीक है, शिशन, ठीक है। देखो ये सारी चीजें हमने यहाँ देखी थी ना, हाँ, यही सारी चीजें देखी थी हमने, यही तो थी, सारा क्लियर है ना? हाँ, ये शुक्रवाहिनी, ठीक है, ओके। ग्लैंड को बस ग्रंथि बोलते हैं, इतना ध्यान रखना, ठीक है ना। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। देखो ये क्या है, ये हमारा वृषण कोश है, ठीक है। अब हमारे पास आता है वृषण कोश, तो ये देखो ये क्या है, ये है हमारा वृषण कोश, हाँ, ये क्या है, वृषण है, ये अंदर टेस्टिस है ये, है ना। इसके बाहर का जो ये पाउच है, हाँ, ये क्या है, वृषण कोश, हाँ। देखो ये ऐसे होता है ना, इस तरीके से ऐसे होता है ये, ठीक है। और ये इसके अंदर क्या होती है, ये टेस्टिस हो गई इसके अंदर, यानी कि वृषण हो गया, ठीक। ये क्या कहलाएगा हमारा, वृषण, और ये क्या कहलाएगा हमारा, वृषण कोश, ठीक है, करेक्ट, बिल्कुल स्कॉटम, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो वृषण कोश होते हैं ना, ये पाउच के जैसे स्ट्रक्चर में होते हैं। ये क्या होते हैं? पाउच के जैसे। हाँ, ये पाउच ही तो है कि भाई पाउच है, उसके अंदर कोई सामान रख दिया हमने, ठीक है। तो ये क्या होता है? पाउच के जैसा स्ट्रक्चर होता है इसका, करेक्ट, बिल्कुल। और दूसरी बात, ये दो में डिवाइड होते हैं कि भाई ये पहला पार्ट ये है, दूसरा पार्ट ये है, तो ये दो हो गए। हम्म, और सबसे जो यहाँ पर मेन चीज आती है वो ये चीज है कि ये बताओ कि ये जो है वृषण कोश यानी कि स्कॉटम है, ये जो एक मेल होता है उसके शरीर से बाहर ही क्यों होता है, शरीर के अंदर क्यों नहीं होता? जबकि इसमें क्या होता है, स्पर्म बन रहे हैं ना इसके अंदर, जो वृषण है उसके अंदर इतना जरूरी काम हो रहा है, तो शरीर से बाहर क्यों रखा? ऐसे तो कह सकते हैं कि जो अपना ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, तो भैया जो ओवरी है क्या हो रहा है, एग बन रहा है ना, तो वो शरीर से बाहर क्यों नहीं है, शरीर के अंदर क्यों है? हम्म, और ये शरीर से बाहर क्यों है? काम तो दोनों में वही हो रहा है ना कि गैमीट बना रहे हैं, है ना, तो शरीर से बाहर क्यों रखा गया है इसको, बताओ जल्दी बताओ, क्यों रखा गया है शरीर से बाहर? हाँ, क्यों रखा गया है इसको शरीर से बाहर? अरे भाई जल्दी जल्दी बोलो, इसको शरीर से बाहर क्यों रखा गया है? तापमान, टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए। हमारा जो ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर है वो कितना है? 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और इसको अगर ये शरीर के अंदर रहेगा तो क्या होगा, 37 डिग्री सेल्सियस इसको भी मिलेगा, ठीक है। लेकिन इसको कितना चाहिए होता है, दो या टू या 2.5 हमारी बॉडी से कमी चाहिए, अप्रोक्स चाहिए होता है, दो से 2.5 के बीच का कम चाहिए होता है इसको, ठीक है। कितना डिफरेंस लेता है ये, टू से लेकर 2.5 डिग्री सेल्सियस तक का, इतना डिफरेंस लेता है ये, ठीक है ना, जो नॉर्मल हमारा बॉडी टेम्परेचर है, ठीक। और उसके बाद अगर इसको अपना टेम्परेचर कम करना होता है ना, ठीक है, अगर इसको अपना टेम्परेचर कम करना हुआ तो क्या करेगा ये, हाँ, अगर टेम्परेचर कम करना होगा इसको, देखो ये ऐसी चीज है कि ये अपना टेम्परेचर बढ़ा भी लेता है स्कॉटम और अपना टेम्परेचर घटा भी लेता है। सोच के देखो कितना अमेजिंग है ना, हमारी बॉडी बहुत अमेजिंग है बेटा। अगर आप पढ़ोगे ना, समझोगे इसको तो बहुत मजा आएगा, अपने शरीर के बारे में जानने मिलेगा, है ना। हम्म, अब दूसरों को भी बता सकते हो कि भाई मुझे मेरे शरीर के बारे में पता है, तुझे मालूम है तो तू बात कर, ठीक है। मैथ्स वाले बच्चे को बोल सकते हो आप, तुझे पता है तेरे शरीर के बारे में? कुछ नहीं पता, हमें पूछो, हम बायो वाले हैं। हाँ चलो ये मजाक था, जो का पार्ट। हाँ लेकिन हाँ, अपने शरीर के बारे में जानना खुद एक आर्ट है, ठीक है। चलो अगर इसको टेम्परेचर कम करना होता है तो क्या करता है ये, ये फैल जाता है, लूज हो जाता है। हाँ स्क्रोटम क्या होता है, फैल जाता है नीचे की तरफ, हम्म बॉडी से नीचे की तरफ ये क्या आता है, फैल जाता है, ठीक है। जब इसको टेम्परेचर कम करना होता है, मतलब हमारी बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा है, ठीक है, और इसको कम टेम्परेचर चाहिए, हाँ, तो ये क्या करेगा, बॉडी से दूर हो जाएगा, ठीक है। और अगर इसको टेम्परेचर ज्यादा करना हुआ, टेम्परेचर ज्यादा करना हुआ, तो क्या करेगा ये, ये सिकुड़ जाता है, हाँ, ये सिकुड़ जाता है, यानी कि ये क्या करता है, हमारी बॉडी के पास आ जाता है, बॉडी को टच करने लग जाता है, ठीक है ना। तो आप खुद सोचो कितनी अमेजिंग चीजें हैं ये, कि ये अपना टेम्परेचर अपने आप ही मैनेज कर रहा है। क्योंकि जो स्पर्म्स होते हैं ना, जो स्पर्म हो गए, ठीक है, जो शुक्राणु है, वो क्या, वो कब बनेंगे, जब एक पर्टिकुलर टेम्परेचर उसको मिलेगा। अगर ज्यादा टेम्परेचर होगा तब भी नहीं बनेंगे और कम टेम्परेचर होगा तब भी नहीं बनेंगे, एक नॉर्मल टेम्परेचर पे आके शुक्राणु बनते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो टेम्परेचर रेगुलेट करने का काम है वो हमारे इस स्क्रोटम का है, यानी कि वृषण कोश, हम्म कोश, वृषण कोश, यानी कि वो कोश, वो जगह जहां वृषण को रखा जाता है, टेस्टिस को रखा जाता है, ठीक है ना। इसमें पता है हजारों नर्व्स होती हैं, इसके अंदर हजारों नर्व्स होती हैं, इसके अंदर कोई हड्डी नहीं होती है, कोई मसल नहीं होता है, सिर्फ नर्व्स होती हैं इसके अंदर, ठीक है। अगर आपकी बॉडी में कहीं चोट लगेगी तो क्या होगा बेटा, अगर मेरे यहाँ चोट चोट लग गई, ठीक है, तो तुरंत क्या होगा कि भाई मुझे पता चल जाता है एकदम, मेरे जो मतलब दिमाग तक मैसेज जाएगा कि चोट लग गई यहाँ पे। लेकिन अगर यहाँ कोई दिक्कत होती है तो इतनी सारी मतलब ये यहाँ पे नर्व्स होती है ना कि ब्रेन मतलब ऐसा हो जाता है कि क्या हो गया, क्या हो गया, इस तरीके से, ठीक है ना। चलो, ये हमारा क्या था, वृषण कोश के बारे में था। इसके बाद हमारे पास आता है एक जोड़ी वृषण, ठीक है, यानी कि टेस्टिस। तो भाई ये हमारी टेस्टिस है, ये क्या है देखो, ये वृषण कोश है, हाँ, ये क्या है, ये बाहर वृषण कोश हो गया है ना, स्क्रोटम, स्क्रोटम, हम्म स्क्रोटम हो गया ये, ठीक है। इस, इस स्क्रोटम के अंदर क्या है देखो, ये ये टेस्टिस है, ठीक है। इस टेस्टिस के ऊपर ये क्या है, एपिडिडाइमिस है, है ना, ये क्या है, एपिडिडाइमिस है, हाँ। चलो आगे बढ़े। इसी एपिडिडाइमिस से क्या होता है, यहां से स्पर्म्स कहाँ जाते हैं, यहाँ जाते हैं, और ये क्या है, वासा डेफरेंस, ठीक है, इन्हीं से जाते हैं, फिर यहां से होते हुए ये बाहर आ जाते हैं। चलो वो आगे बताएंगे क्या होता है, लेकिन जो वास डिफरेंस डिफरेंस होता है इसी के थ्रू यहां से स्पर्म्स निकल के इसमें जाते हैं। हम्म चलो, तो वृषण के दो काम है देखो, एक तो शुक्राणुओं का निर्माण करना, ठीक है, शुक्राणु क्या हो गए अपने, स्पर्म हो गया, ठीक है, इसका स्पर्म, ठीक है। दूसरा क्या हो गया, पुंजन, यानी कि जो एंड्रोजन होता है, हार्मोन होता है एक एंड्रोजन का निर्माण करना, ठीक है। मुख्यतः टेस्ट, टेस्टोस्टेरोन नामक पुंजन का निर्माण करता है। टेस्टोस्टेरोन क्या होता है, जनरली मेल्स में पाया जाता है, है ना। हम्म फिर हमारे पास आता है एक जोड़ी अधिवृषण, अधिवृषण, ठीक है। ये क्या है हमारी टेस्टिस है, हाँ, इस टेस्टिस के ऊपर ये क्या हिस्सा है, अधिवृषण है, है ना, ये अधिवृषण है, ठीक है, यानी कि एपिडिडाइमिस, यहाँ दिखाया था ना मैंने, देखो ये रहा, ये वाला हिस्सा एपिडिडाइमिस, ठीक है। और इससे ये जो निकल रही है, मैंने क्या बोला, वास डिफरेंस है ये, है ना। तो ये क्या है, वास डिफरेंस है ये, ठीक है। आगे देखेंगे, ये जो शुक्रवाहिनी यानी कि वास डिफरेंस, ठीक है। यहाँ देखो वास डिफरेंस कहाँ दिख रहा है आपको बताओ, ये रहा, ये देखो एपिडिडाइमिस से निकला ना ये वास डिफरेंस, हाँ निकला ना, हाँ, तो ये क्या है, वास डिफरेंस है, ठीक है। स्पर्म्स जो है यहाँ बनते हैं, यहाँ आते हैं और यहाँ से जाके यहाँ आके यहाँ आके यहाँ आके यहाँ से बाहर निकल जाते हैं, बेसिकली ये होता है। इसके बाद हमारे पास मूत्र मार्ग आता है, ठीक है, यानी कि यूरेथ्रा। कहाँ है हमारा यूरेथ्रा, ये रहा हमारा यूरेथ्रा, है ना। हम्म चलो फिर आता है शिशन यानी कि पीनस, ठीक है, जो सबसे मेन ऑर्गन होता है बॉडी का, ठीक है। तो ये क्या है हमारा, ये पीनस है और ये इसका माउथ है, ठीक है। तो ये क्या हो गए हमारे बॉडी पार्ट्स हो गए हैं, ठीक है। अब इस बॉडी पार्ट्स के बाद चलो अब हम क्या बात करते हैं, सारे बॉडी पार्ट्स आपने देख लिए तो आपको क्या लग रहा है चैप्टर ये खत्म, इतना ही था इसमें? तो बच्चा लोग पिक्चर अभी बाकी है, खत्म नहीं हुई है, ये तो स्टार्टिंग थी भाई, ट्रेलर था। तो ट्रेलर अच्छा लगा ना, आया ना समझ में? हम्म तो चलो इस ट्रेलर को हम आगे मूवी में ले चलते हैं और आपको एक अच्छी सी मूवी दिखाते हैं यहाँ पर, किसकी, हमारे शरीर के बारे में, ठीक है। चलो उससे पहले एक चीज और जान लो, आगे बढ़ने से पहले क्या जानोगे, हमने एक्सेसरी ग्लैंड्स के बारे में बात करी थी, हम्म कि कुछ ग्रंथियां भी होती हैं, है ना, जो हेल्प करती हैं। तो कौन सी हुई, एक जोड़ी शुक्राशय जिसको हम सेमिनल वेसिकल बोलते हैं, प्रोस्टेट ग्रंथियां याद है बताया था, हाँ प्रोस्टेट ग्लैंड्स, मैंने कहा था ग्लैंड्स को हम ग्रंथि बोलते हैं। और तीसरी होती है एक जोड़ी काउपर ग्रंथियां। हम्म तो इसके बारे में अभी आगे चल के बताऊंगी मैं आपको, वापस इसी पेज पे आएंगे और बताऊंगी कि क्या होता है इनका यूज, लेकिन उससे पहले हम इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर को देखते हैं। ओफो क्या है ये, हाँ क्या है ये? ये देखो क्या है ये? ये टेस्टिस है हमारी। हाँ, ये क्या है? ये पीनस है, ठीक है। देखो यहाँ क्या आ गया, ये हमारा यूरेटर, ठीक है, यूरेथ्रा आ गया, ठीक है, यूरेटर आ गया हमारा, ठीक। अब यहाँ से ये टेस्टिस जो है, यहाँ क्या होता है, स्पर्म बनते हैं, ठीक है। यहाँ क्या बन रहे हैं, स्पर्म बन रहे हैं। ये एपिडिडाइमिस है, यहाँ से ये देखो स्पर्म ऐसे बन के, ऐसे बन के, ऐसे पीछे की तरह से निकलते हैं। हम्म, फिर क्या है, स्पर्म यहाँ तक पहुंचते हैं। ये हमारा क्या है, पीनस है, पीनस से फिर ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके पीनस के माउथ से बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। अब ये जो है, ये है हमारा मेन हीरो। यहाँ पर सारा काम इसी के अंदर होता है, सोच के देखो आप, सारा काम इसी के, इसी को पढ़ना है हमको बेसिकली। तो इसको हम देखो बाहर लेकर आ गए हैं आपके लिए, है ना, कितना खूबसूरत अंदर से। हाँ देखो एक एक चीज मतलब कितने प्यारे तरीके से बना के दिखाई है यहाँ पे समझाने के लिए कि भाई हमारे शरीर में इस तरीके से कॉइल करी हुई होती है। ये देखो देख किस तरीके से, हाँ है ना, अमेजिंग। अगर आपको कॉइल से मुझे चीज याद आई, अगर आपको मालूम हो ना कि एक सेल में जो डीएनए होता है ना, हाँ एक कोशिका में, वो दो से लेके 2.2, मतलब 2 से 2.2 सेंटीमीटर तक, आ, मीटर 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 दो, हाँ दो मीटर, ठीक है, इतना लंबा होता है। हम्म, दो, आ, दो से तीन सेंटीमीटर लंबा होता है, ठीक है, ओके। तो बेसिकली आगे बढ़ते हैं। हम्म, ये देखो जो वृषण है ये बेसिकली इस तरीके से होता है। हम्म, अब वृषण के बारे में ये जानो कि ये एक अंडाकार संरचना में होता है, स्ट्रक्चर में होता है। हाँ मैं यहाँ लिख देती हूँ मेन पॉइंट्स ताकि आपको याद रहे कि पहला पॉइंट कि अंडाकार होता है ये, हाँ अंडाकार हो गया, ठीक है, चार से पांच सेंटीमीटर, ठीक है, चार से पांच सेंटीमीटर इसकी क्या होता है, लेंथ होती है, ठीक है, चार से पांच सेंटीमीटर हो गई। अब जो इसकी चौड़ाई होती है, हाँ चौड़ाई कितनी हो गई इसकी, चौड़ाई जी इसकी दो से तीन सेंटीमीटर की होती है, ठीक है, दो से तीन सेंटीमीटर की इसकी चौड़ाई होती है, ठीक। ये लंबाई है और ये चौड़ाई है, करेक्ट बिल्कुल, हाँ। चलो और क्या है इसके बारे में, ये आपको पता है ये वृषण कोश के अंदर मिलता है, है ना, ये भी मालूम है आपको, ठीक है। और क्यों क्यों ये बॉडी से बाहर होता है ये भी मालूम है आपको। लेकिन यहाँ पे एक चीज और भी है कि भाई यहाँ पर ये जो बना हुआ होता है बेसिकली वो क्या होता है, अगर हम इसकी आंतरिक संरचना की बात करते हैं तो ये तीन क्या होती हैं, ये तीन झिल्ली होती हैं, हाँ तीन झिल्ली, ये इन तीन झिल्लियों से मिलके इसका जो बाहर का आउटर कवरिंग होता है इससे बना हुआ होता है, ठीक है। कौन सी, ट्यूनिका वेसिनल्स, ट्यूनिका एल्बुजीनिया और ट्यूनिका वेजिनेलिस, ठीक है, तीन चीजों से मिलके। ओके, चलो एक काम करते हैं, अब इसको बनाते हैं। ठीक है, यहां तक समझ में आया आप सभी को ना? हम्म, उफ, चलो अब असली खेल शुरू करते हैं इसको बनाने का। आ जाओ व्हाइट कलर। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम इसकी सबसे अंदर की लेयर की, इस तरीके से सबसे अंदर की लेयर। ठीक है, तो जो सबसे अंदर की जो लेयर होती है वो क्या कहलाएगी? पहले तीनों लेयर बना देती हूँ, एक काम करती हूँ। हम्म, ये क्या हो गया? चलो आ, सबसे अंदर की हो गई, ये क्या हो गई, उससे बाहर की हो गई दूसरी लेयर। ठीक है, और तीसरी हम रेड कलर से बना देते हैं, चलो, क्योंकि येलो कलर से हम सबके नाम लिखेंगे। ठीक है, नाम लिखते हैं इसके। हाँ, सबसे बाहर की कौन सी होगी? ये वाली ट्यूनिका। क्या हुई बताओ? मैंने तीन लेयर्स बताई थी ना, कौन सी थी? ट्यूनिका वेजी वेजाइनलिस, है ना, वेजाइनलिस, हाँ सही तो है, वेजाइनलिस। ठीक है, फिर उससे अंदर की ये क्या हो गई हमारी पहली, फिर इससे अंदर की कौन सी हो गई? खाली टी लिख देती हूँ ट्यूनिका को, है ना। कौन सी थी बताओ? इसके बाद कौन सी थी? ट्यूनिका अल्बुजीनिया। ठीक है, कौन सी है? ट्यूनिका अल्बुजीनिया, अल्बुजीनिया। ठीक है, उसके बाद ही अंदर वाली ट्यूनिका, बताओ कौन सी थी? ट्यूनिका क्या हुई? वेजिनालिस। हाँ, हम्म, ट्यूनिका वेजिनालिस। अच्छा, ट्यूनिक ट्यूनिका ये हो गई, एल्बुजीनिया ये हो गई, ठीक, और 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 ट्यूनिका वासा कैनोसा। ठीक है, ये हो गई, ये हमारी तीन हो गई। ठीक है, इसके बाद जो वृषण के जो आंतरिक भाग होते हैं ना, उसमें छोटे छोटे से कोष्टक होते हैं। हाँ, अच्छा व्हाइट से तो यह बना दिया ना हमने, ब्लू ले ले, चलो छोटे छोटे से कोष्टक होते हैं, कैसे? ऐसे करके, ऐसे करके कोष्टक हो गए, दिखाई दे रहा है ना सबको? हाँ, ये जो कोष्ठ होते हैं ये लगभग कितने होते हैं? हाँ, इसके बाद कौन सा कलर उठाए हम? हम्म, जो कोष्टक होते हैं इन कोष्टक के अंदर मैंने कौन सा कलर उठाया अभी? येलो नहीं, व्हाइट ही उठाते हैं। हम्म, इसके अंदर क्या होता है? इस तरीके से ऐसी संरचना होती है, सब में होती है। मैं सब में नहीं बनाऊंगी, ठीक है, लेकिन आप समझ लेना कि सब में होती है ये। चलो बनी गई सब में। इस तरीके से, ठीक है, ये संरचना होती है, है ना। इसको क्या बोलेंगे हम? हम्म, क्या बोलेंगे इसको? इसके अंदर ये जो नलियां हैं इनको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे शुक्र जनन, क्या बोलेंगे? शुक्र जनन नलिका, यानी कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ठीक है। क्या हुई? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ठीक। उसके बाद फिर से हम व्हाइट कौन सा कलर उठाएं? चलो व्हाइट ही ले लेते हैं। हम्म, हमने अच्छा पहले तो, तो बताना भूल गई, कोष्टक यानी कि पाली भी होता है। तो ये जो कोष्टक थे इसको हम कोष्टक भी बोल सकते हैं और पाली भी बोल सकते हैं, ठीक है। और इसको हम क्या, इसको क्या बोलेंगे? वृषण पाली बोलेंगे, वृषण पाली, ठीक है। आ, वृषण पाली हो गया, ठीक है। इसके बाद टेस्टिकुलर लोब भी कहते हैं इसको, ठीक है, टेस्टिकुलर लोब, करेक्ट। आ रहा है ना समझ में? हाँ, दिख रहा है ना सबको? चलो, शुक्रजनन नलिका यानी कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल हो गया है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इसमें कौन सा कलर उठाया जाए? रेड ले ले, रेड दिखेगा नहीं दिखेगा? हम्म, अब ये जो नलियां होती है ना, हाँ, ये जो नलियां हैं इनके आसपास क्या है? खाली जगह है, ठीक है। लेकिन उससे पहले जो कोष्टक होते हैं ना, हाँ, जो लगभग 250 के आसपास होते हैं, याद रखना कितने हुए ये 250 के आसपास होते हैं, इसलिए मैं इसको अप्रोक्स बोल रही हूँ, कहीं कहीं इसको 300 भी लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन अब, अब अप्रोक्स यानी लगभग बोला है तो 250 से 300 के आसपास, ठीक है ना। हम्म, फिर अब जो ये नलियां है ना बीच बीच में, ठीक है, तो इनके बीच में क्या है? खाली जगह भी है, एक खाली जगह है ना, ठीक है, तो जो खाली जगह है इसको हम क्या कहते हैं, अंतराली गुहा। इसको कहाँ लिखे, दिखाई देता कि आपको, हाँ चलो यहाँ लिख देते हैं, अंतराली गुहा। ठीक है, अंतराली गुहा। ओके, तो ये जो अंतराली गुहा होती है, ठीक है, या इसको रिक्त भी कहते हैं और इसको कोशिका भी कह सकते हैं, रिक्त भी कह सकते हैं, रिक्त है, या कोशिका भी कह सकते हैं। ठीक है, कि अंतराली गुहा है, अंतराली रिक्त है, अंतराली कोशिका है, तो ये कुछ भी हम इस तरीके से कह सकते हैं, यानी कि इसका हम्म ठीक है। अब क्या आता है हमारे पास कि जब ऐसे होता है ना, इसके बाद यहाँ पर क्या होता है, ये इस तरीके से ऐसे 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 होता है। हाँ, फिर यहाँ पे क्या करता है, ये बीच में गैप होता है इनके। देखो ये क्या हो रही है, यहाँ पे चौड़ी हो रही है, है ना, चौड़ी हो रही है। अब जब लेकिन ये यहाँ स्ट्रक्चर में आ जाएंगी ना, आप स्ट्रक्चर को समझना, ढंग से नहीं बन रहा है लेकिन इस स्ट्रक्चर को समझना आप, ठीक है। यहाँ क्या हुआ, ये सब चौड़ी हो गई, खुल रही है यहाँ पर, ठीक है, सब खुल रही हुई दिख रही है ना। लेकिन यहाँ से जब ये बाहर निकलेंगी तो क्या करेंगी, ये इस तरीके से क्या करेंगी, हाँ हम्म ये इस तरीके से क्या करेंगी, ऐसे स्ट्रक्चर, ये मतलब पतली होनी शुरू हो जाएंगी यहाँ से, ठीक है। यहाँ से क्या होंगी, ये पतली होनी शुरू हो जाएंगी इस तरीके से, ऐसे ये पतली होनी यहाँ शुरू, यहाँ चौड़ी हुई अचानक से, है ना, फिर यहाँ से ये पतली होनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है। अब ये जो होती हैं, आ, ये जो आ, सबसे बड़ी बात है, जो अंतराली गुहा होती है ना, इसमें एक स्पेशल टाइप की सेल मिलती है, ठीक है, जिसके बारे में हम क्या है आगे बताऊंगी कि कौन सी सेल मिलती है, ठीक है। फिर ये जो सारी क्या होती है, शुक्रजनन नलिका जो होती है, ये सब बाहर निकलती हैं इस तरीके से, यहाँ से चौड़ी हो रही है, यहाँ से ये क्या करेंगी, सब पतली होंगी, ये सब बाहर निकलेंगी और बाहर क्या करेंगी, ये बाहर निकलकर क्या करेंगी, ये बाहर निकलकर बताओ, हाँ एक जाल सा बना लेंगी, ठीक है। कैसा जाल, दूसरे कलर से बना के दिखा देती हूँ कैसा जाल बनाएंगी। आ, चलो ब्लू से ही बना देते हैं। हाँ, बाहर निकल के ये इस तरीके, अरे तो वाइट ही आ गया, ऐसे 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 एक जाल सा बना देंगी। हाँ ये ऐसे देखो, ऐसे क्या कर रही है, एक जाल सा बना रही है इस तरीके से बाहर निकल के, ठीक है। जो बाहर जाल बना लिया, अब इस जाल को क्या बोलेंगे हम? हाँ, इस जाल को हम बोलेंगे वृषण जालिका। क्या बोल दिया हमने इसको? वृषण जालिका, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? वृषण जालिका कहते हैं। जो क्या होती है? हाँ, वृषण जालिका एक से तीन होती है नंबर में, ठीक है, ओके। इसके बाद क्या करेंगी भाई ये? अब जो वृषण जाल है, है ना, ये क्या है? जाल है, एक नेटवर्क है। अब ये जो वृषण जाल है ये क्या करेगा? वापस कंबाइन होना शुरू हो जाएगा। हम्म, ये वापस कंबाइन हो रहा है, ठीक है। ये जाल है ये कंबाइन हो रहा है और क्या कर रहा है? जो शुक्र शुक्र वाहिनी है वो बना रहा है, ठीक है। शुक्र वाहिनी को ये बना रहा है, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है? शुक्र वाहिनी। अरे भाई साहब थक गए बोलते बोलते। ये क्या है? शुक्र वाहिनी, ठीक है। आ, ये क्या हुआ अपना? वृषण जालिका, ये जाल हो गया। ये क्या है? कॉइल करने के बाद क्या बना रहा है? वृषण, ओ सॉरी, शुक्र, शुक्र क्या है बच्चों? शुक्र वाहिनी, वाहिका, वाहिका, ठीक है। ये शुक्र वाहिका बनाते हैं, ठीक है। ये जो था, ये जो जाल जैसा नेटवर्क था, ठीक है, ये क्या हो रहा है? ये आगे चल के कॉइल हो रहा है। जाल जैसे नेटवर्क को हमने क्या बोला? वृषण जालिका बोला, ठीक है। और ये जो जाल जैसे नेटवर्क को हमने वृषण जालिका बोला, फिर ये जब बाहर आके कंबाइन होने लगे, जाल जैसी संरचना बनाने लग गया है। ये जाल ये भी है, है ना, जाल ये भी है, लेकिन ये क्या है? जाल है लेकिन कॉइल्ड है, खूब बार खूब बार खूब बार मुड़ा हुआ है, घुमड़ तुमड़ घुमड़ तुमड़ हो रखा है बिल्कुल। तो इसको ये क्या है? शुक्र वाहिका है ये, ठीक है। ये क्या है? शुक्र वाहिका, हम्म, शुक्र वाहिका। ओके, ये जो वृषण जालिका होती है ना, इसको क्या बोलते हैं हम? याद आ गया मुझे, रेटेड, रेट क्या बोलते हैं? टेस्टिस, ठीक है। और ये जो शुक्र वाहिका होती है इसको हम क्या बोलते हैं? वासा एफरेंशिया, ठीक है, वास, वासा एफरेंशिया, ठीक है। ये बन गया भाई। इसके बाद क्या हुआ हमारा, जब वासा एफरेंस एफरेंशिया बन गया है, ये क्या होता है? चार से छह मीटर ये लंबाई में होता है। वो तो घुमड़ तुमड़ घुमड़ तुमड़ हो रखी है ना, ये क्या है? चार से छह मीटर की इसकी क्या है, ठीक है, लंबाई है। और ये क्या करते हैं, ये गुच्छा बनाकर, हाँ गुच्छा गो, गुच्छा बना के गोल स्ट्रक्चर बना देते हैं ये, ठीक है। ओके, जिसको जिसको हम क्या बोलते हैं, अधिवृषण बोल देते हैं। जब ये गोल सी संरचना बना देते हैं ना, तो इसको हम अधिवृषण बोल देते हैं, ठीक है। यहां से इस तरीके से, हाँ, एक यहां से ये क्या हो गया, अधिवृषण, ठीक है, अधिवृषण हो गया। और ये जो अधिवृषण है, फिर यहां से एक इस तरीके से बाहर नली जाएगी इसी अधिवृषण से, ठीक है। इस ये मैंने इसलिए पहले बना दी कि मुझे फिर से ना ये कलर चूज करना पड़ता, तो अब मैंने दोनों के नाम साथ साथ लिख दूंगी, ठीक है। अब जो अधिवृषण है इससे एक नली इस तरीके से बाहर जाएगी, ठीक है। तो ये जो नली बाहर जाएगी इसे क्या कहेंगे हम, शुक्र वाहक, ठीक है, शुक्रवाहक, जिसको हम क्या कहते हैं, वासा डेफेरेंस। क्या बोला, वासा डेफेरेंस बोला। उफ, अच्छा लग रहा है ना डायग्राम, नीट एंड क्लीन एकदम, हाँ समझ में आ रहा है ना सबको, ठीक है। अब इसे क्या बोलेंगे, वासा डेफेरेंशिया बोलेंगे। ये देखो स्टेप बाय स्टेप है पूरा स्ट्रक्चर कि भाई बाहर से शुरू होके ये अंदर की तरफ देखो कैसे जा रहा है, ठीक है। बिल्कुल गलती नहीं करनी है, इतने अच्छे से एकदम समझाने की कोशिश कर रही हूँ आपको मैं ये, ठीक है। बिल्कुल भी घुमर चुमर घुमर चुमर नहीं बनाया मैंने कि उल्टा पुल्टा डायग्राम बना दो और ऐसे बता दो, इसीलिए, ठीक है। ओके, ये हो गया है। हाँ, इस अधिव्र अधिवृषण, अधिवृषण, ठीक है, इस अधिवृषण से क्या होती है, इस गुच्छे से एक सिंगल नली जो ये निकलती है, इस गुच्छे से ये सिंगल नली निकली है ना, इसको शुक्रवाहक कहते हैं, यानी कि वासा डिफरेंस कहते हैं। ओके, ठीक है। चलो अभी जो शुक्र जनन नलिका होती है ना, हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। शुक्र जनन नलिका जो होती है ये क्या होती है, ये दो में डिवाइड होती है। हम्म, आगे देखते हैं, चलो कौन सा लिया है, शुक्र जनन नलिका। अभी उस डायग्राम पे हम वापस आएंगे, पर वहां जगह नहीं है ना, इसलिए इसको यहाँ लिख के दिखा रही हूँ, ठीक है। शुक्र जनन नलिका, ठीक है, ये क्या होती है, दो में डिवाइड होती है। ओफो, दो में डिवाइड होती है, यानी कि विभाजित होती है, ठीक है, दो कोशिका में, ठीक है, दो कोशिका का ये निर्माण करती है, बेसिकली मैं ये कहना चाह रही हूँ, ठीक है। कौन कौन सी है, हम्म, एक तो शुक्र जनन, आहा, हाँ शुक्र जनन, ठीक है। कभी कभी ना मैं भी कंफ्यूज हो जाती हूँ इतना बोलते बोलते, ऐसा होता है ना कभी कभी हम जब ज्यादा बोलते हैं ना तो हम खुद ही कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार अभी हमने ऐसा बोला था या ऐसा बोला था। होता है आपके साथ? है? मेरे साथ बहुत होता है। जैसे अभी इतना बोलना पड़ रहा है ना तो मैं खुद कंफ्यूज हो गई कि अच्छा मैंने अभी यही बोला था ना। हाँ ठीक है, तो क्या है? शुक्र जनन कोशिका, ठीक है, ठीक। और दूसरा क्या है? सर्टोली कोशिका, ठीक है। पहला और दूसरा, ये दो कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है बच्चा। ओके, तो अब ये शुक्रजनन कोशिका होती है ना बेटा, क्या करती है ये? हाँ, ये जो शुक्रजनन कोशिका है, यहाँ क्या होता है, ये असली रोल प्ले करती है, ठीक है। शुक्रजनन, देखो नाम से समझो, शुक्रजनन, शुक्र शुक्राणु, स्पर्म, जनन मतलब रिप्रोडक्शन, ठीक है, कोशिका मतलब सेल, ठीक है। अभी समझ में आया शुक्र जनन कोशिका, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर शुक्राणुओं का निर्माण हो रहा है, शुक्राणु का निर्माण हो रहा है, ठीक है। अभी समझ में आया ना आपको? हाँ ठीक है। अब ये सर्टोली कोशिका है, ये क्या करती है? हाँ, ये पोषण देती है, ठीक है। पोषण किसको? नर युग्मक को। नर युग्मक मतलब मेल, ठीक है। और नर युग्मक को हम जो है शुक्राणु भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ लड़का और लड़की की बात नहीं हो रही है कि कौन से शुक्राणु की जिससे लड़का होता है लड़की होती है, नहीं। नर मतलब जो एक मेल के अंदर स्पर्म बन रहे हैं ना, उसको बोल रही हूं मैं यहाँ पे कि नर युग्मक यानी मेल के जो अंदर स्पर्म बन रहे हैं, ठीक है। हम्म, जैसे हमने मादा युग्मक और नर युग्मक पढ़ा था ना, दो होते हैं, वैसे ही मेल गैमीट है ये, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं? शुक्राणु, ठीक है। उफ, इसको ये पोषण देती है, न्यूट्रिशन देती है, ठीक है। इसके साथ साथ ये एक और मेन काम करती है, पता है आपको क्या मेन काम करती है ये? एक इनहिबिन, इनहिबिन हार्मोन होता है, ठीक है, हार्मोन होता है, उसका सिक्रीशन करती है, ठीक है। जो इनहिबिन हार्मोन होता है उसका क्या करती है? सिक्रीशन करती है, ठीक है। अभी समझ में आया आपको? ठीक है। अब यहाँ पर हमने एक और चीज की बात करी थी कि अंतराली कोशिका, ठीक है, अंतराली कोशिका के बारे में हमने बात करी थी।
अंतराली कोशिका, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, लीडिंग सेल्स भी बोलते हैं हम इसको, ठीक है, इसको क्या बोले, लीडिंग सेल्स। तो बेसिकली इसका काम क्या होता है, एंड्रोजन एक हार्मोन होता है ना, हाँ, जो एंड्रोजन हार्मोन होता है उसको ये रिलीज करता है, ठीक है, ठीक है, उसको रिलीज करने का काम करता है, ठीक है। ये कौन सा हार्मोन होता है, हाँ, ये मेल में, मेल में क्या होता है, ये मेल्स में क्या होता है, द्वितीयक लैंगिक लक्षण। क्या होता है ये, द्वितीयक लैंगिक लक्षण जो होते हैं ना, उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है बेसिकली, ठीक है। जैसे कि जैसे कि उनके विकास से जो जुड़ा हुआ होता है, जैसे दाढ़ी, मूछ, भारी आवाज, ये सब चीजें, ठीक है। तो बेसिकली ये सब था। हम्म तो अब जब शुक्राणु बन गया है, ठीक है, अब जब शुक्राणु बन गया है यहाँ पर, ठीक है, अब जब शुक्राणु इसके अंदर बन जाता है, हाँ, तो जब बन जाता है तो क्या होता है, उसको ले जाने का काम कौन करेगा, सबसे बड़ी चीज, उसको जब शुक्राणु बन जाएगा उसको ले जाने का काम कौन करेगा, भाई सहायक कोशिका करेंगे, हमने भी बात करी थी, हाँ। तो सहायक कोशिका कौन सी थी हमारी, हम्म चलो अब ये सहायक कोशिका की बात करते हैं। सहायक <laughs> हाँ याद आ गया, उससे पहले सहायक अंग जो होते हैं, कोशिका नहीं, सहायक अंग जो होते हैं, जैसे कि जो वृषण जालिका है, ठीक है, कहाँ है वृषण जालिका हमारी, ये रही जो वृषण जालिका है, ठीक है, यहां से शुरुआत होगी, यहां से शुरू होगा, ठीक है। यहाँ ये कहाँ लेके जाएगा, ये लेके जाएगा वृषण जालिका से इस, इसमें क्या है ये, शुक्र वाहिनी तक, ये वृषण जालिका से शुक्र वाहिनी तक जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर शुक्राणु आ गया है, ठीक है, तो ये जो आ, क्या बोलते हैं, यहाँ से क्या होगा, शुक्रवाहिनी से इससे वृषण जालिका से शुक्रवाहिनी में आया, शुक्रवाहिनी से ये अधिवृषण में आएगा और अधिवृषण से ये शुक्रवाहक से होते हुए बाहर निकलेगा, ठीक है। यहां से इसमें आएगा, इससे इसमें आएगा, इससे इसमें आएगा और यहां से फिर ये बाहर निकलेगा, ठीक है। ये हो गए सहायक अंग जिनके बारे में हमने बात करी थी, इन सभी के बारे में याद है। अब इसके बाद सहायक ग्रंथियां चाहिए होती हैं, जहां पे अगर हम सहायक ग्रंथियों की बात करते हैं, सहायक ग्रंथि है ना, ओके, सहायक ग्रंथि चला क्यों नहीं है, अरे भाई पेन ही सेलेक्ट नहीं करा था तो चलेगा कैसे, हाँ, सहायक ग्रंथि, ठीक है, सहायक ग्रंथि। तो सबसे पहले क्या है, शुक्राशय। हम्म, ये हमारी बुक में दिया हुआ है इसलिए। तो ये जो शुक्राशय होता है, ये यहाँ क्या होता है, यहाँ पे वीर्य यानी कि जो सीमन होता है, हाँ वीर्य यानी कि सीमेन क्या होता है, सिक्सटी परसेंट भाग उसका, ठीक है, यहीं पे बनता है। जो हमारा सीमन होता है शुक्राशय में सिक्सटी परसेंट भाग बनता है, बनता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ जो मेन चीजें इंक्लूड होती है वो क्या होती है, अपना फ्रक्टोज हो गया, ठीक है, जो कार्बोहाइड्रेट होता है जिससे एनर्जी चाहिए होती है, जिंक हो गया, और उसके बाद क्या हो गया, कैल्शियम हो गया, ये सब चीजें यहाँ होती हैं, ठीक है, ओके। और ये क्या होता है, थैलीनुमा स्ट्रक्चर होता है, ये भी मालूम है आपको। दूसरा क्या आता है हमारे पास, प्रोस्टेट आता है, हम्म, प्रोस्टेट, ठीक है। इस प्रोस्टेट में क्या होता है, ये क्या होता है, हाँ, इसकी शेप त्रिकोण होती है, हाँ त्रिकोण या सिंघाड़े की शेप कह सकते हो, ठीक है। इसका काम क्या है, जो शुक्र शुक्राणु होते हैं उनको गति प्रदान करना। जब वो मादा के शरीर में जाते हैं तो उनको स्पीड चाहिए होती है ना, हम्म, रेस लगाते हैं कि कौन सबसे पहले एग के पास पहुंचेगा, हाँ, तो वो इसी की वजह से, प्रोस्टेट की वजह से। और इसमें भी क्या होता है, प्रोटीन होता है, जिंक होता है, कैल्शियम होता है और फॉस्फेट होता है, फॉस्फेट इसमें भी होता है, ठीक है। फिर हमारे पास आता है वल्वो यूरेथ्रल, ठीक है, वल्वो यूरेथ्रल, ठीक है। इसका काम क्या होता है, लुब्रिकेशन का काम होता है इसका, लुब्रिकेशन, लुब्रिकेशन का काम होता है इसका, ठीक है। लुब्रिकेशन यानी कि स्नेहक, ठीक है, उसका सिक्रीशन करना, लुब्रिकेशन का सिक्रीशन करना, ठीक है। कब, जब इंटरकोर्स होता है ना, हाँ, कॉपुलेशन इंटरकोर्स होता है, मतलब एक मेल और फीमेल जब पास आते हैं, ठीक है, तो जब इंटरकोर्स की प्रोसेस होती है तो वहां पे लुब्रिकेशन यानी कि स्नेहस प्रोड्यूस करना, ठीक है, ताकि किसी को चोट ना लगे। ओके, तो ये इसका ये काम हो गया है भाई। अब ये काम इनका है सहायक ग्रंथियों का, बाकी सारा काम कहाँ होता है, वृषण के अंदर होता है। हम्म, अधिवृषण जो है वहां पर अधिवृषण के स्ट्रक्चर के अंदर होता है, ठीक है। तो यहां पर अब चलिए बात करते हैं हम शुक्रवाहक की, ठीक है, ओके। चलो अभी सारे हिंदी में और इंग्लिश में नाम आपको मालूम थे, ठीक है। अब क्या होता है कि ये देखो शुक्रवाहक की अगर हम बात करते हैं तो अगर हम अंदर गुहा की तरफ जाते हैं, हम्म, अपनी बॉडी की तरफ आते हैं, तो यहाँ पर क्या है, देखो मूत्राशय, ठीक है, यानी कि यूरेटर, ठीक है, ये अच्छा ये क्या मतलब मूत्राशय, ठीक है, यहाँ है। अब यहाँ पर क्या होता है, उफ थक गए, अब यहाँ यहाँ पर क्या होता है, जो हमने अभी तक पढ़ा था, हाँ हमने अभी तक क्या पढ़ा था कि जो उदर गुहा होता है, है ना, तो उदर गुहा के बाहर जो था सब, अब तक हमने वो पढ़ा था। तो अब हम कहाँ जा रहे हैं, अब हम मूत्राशय की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, जहाँ पे क्या होती है, मूत्रवाहिनी होती है, ठीक है, ओके। अब मूत्रवाहिनी जहां पर होती है, हम्म, तो भाई ये क्या होता है, यहाँ पे मूत्र मार्ग होता है जिसको हम यूरेथ्रा बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, सारा खेल यहाँ होता है। ये शुक्रवाहक का स्ट्रक्चर है, संरचना है शुक्रवाहक की, ठीक है। वो क्या करता है, वो शुक, जो शुक्राणु होते हैं उनको लेके कहाँ जाती है, हैं, उनको लेके ये जो है, ये वाली जो संरचना है, ये क्या कर रही है, इसने स्पर्म्स कैरी करे हुए हैं, ठीक है। इसने क्या करे हैं, स्पर्म्स कैरी करे हुए हैं। ये स्पर्म्स कैरी करके कहाँ जा रही है, ये मूत्रवाहिनी की तरफ जा रही है। लेकिन ये क्या होता है, इसके पीछे से निकलती है, सामने से दिखा रही है ना, लेकिन ये इसके पीछे से निकल के आती है कि अगर ये मेरा हाथ है ना तो यहाँ पीछे से निकल के आ रही है, इसके ऊपर से नहीं होती है, ठीक है। तो ये ये गलत है यहाँ पर, मतलब ये इसके पीछे से, ये ऐसे पीछे से निकल के फिर ये यहाँ आएगी, ठीक है, दोनों तरफ से, ऊपर से नहीं आएगी, ठीक है। अब ये क्या कर रही है, इसको इसको लेके कहाँ आ गई है भाई, जो हमारा वासा डेफेरेंसा है वो शुक्राणु मतलब स्पर्म्स को लेकर कहाँ आ गया है, हम्म बताओ। अरे भाई सेमिन सेमिन वैसे वेसिकल में, ठीक है, इसके मूत्र वाहिनी के पीछे से आ गया है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, सेमिनी वेसिकल। इसको लेके यहाँ से आ गया, ये क्या है, सेमिनी वेसिकल, ये एक स्ट्रक्चर है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, जब शुक्राणु आएगा, ठीक है, जब यहाँ पर स्पर्म आएगा, यहाँ पर स्पर्म आएगा तो क्या होगा, उसको यहाँ पर फ्रक्टोज मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट, मैंने बताया था ना अभी, यहाँ पर उसको फ्रक्टोज मिलेगा यानी कार्बोहाइड्रेट, जिससे उसको एनर्जी मिलेगी, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, फिर यहाँ पर एक जगह होती है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, उस जगह का नाम क्या होता है, स्खलनीय, ठीक है। ये एक जगह, ये स्खलनीय जो होती है यहाँ पर आएगा, हम्म स्खलनीय में आएगा। यहाँ पर जब स्खलनीय में आएगा तो यहाँ भी उसको कुछ क्या मिलेंगे, प्रोटीन मिलेंगे, कैल्शियम मिलेगा, जिंक मिलेगा, ये सब चीजें उसको यहाँ मिल जाएंगी और उसको क्या मिलेगा, मूवमेंट में मदद मिलेगी, गति में मदद मिलेगी कि भाई हमको तेज भागना है सबसे ज्यादा, ठीक है। यहाँ रेस लगती है एग तक पहुंचने के लिए, इसलिए स्पर्म को तेज होना पड़ता है। जो स्पर्म पीछे रह गया वो क्या करेगा, वो जाके फ्यूजन नहीं कर पाएगा भाई एग के साथ, और जब फ्यूजन नहीं कर पाएगा तो बाकी सब तो बेकार हो जाएंगे।
ठीक है, चलो यहाँ पहुंच गया, ठीक है, स्खलनीय में पहुंच गया। अब यहाँ उसको कुछ प्रोटीन मिल गए हैं जैसे हमने बता दिया है, ठीक है। तो अब स्खलनीय के क्या है, चारों ओर, ठीक है, चारों ओर क्या होगा, प्रोस्टेट मिलती है, ठीक है। ये क्या है, प्रोस्टेट ग्लैंड, उसके चारों ओर क्या है, प्रोस्टेट ग्लैंड जो है प्रोस्टेट मिलती है, ठीक है। अब शुक्राणु यहाँ पर जो है क्या बन जाता है, वीर्य बन जाता है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर वीर्य बन जाता है शुक्राणु, यहाँ कहलाता है, ठीक है। जो व्हाइट कलर होता है ना उसमें, वो यही यहाँ जो एंजाइम्स मिलते हैं ना उसको, उसी की वजह से जो उसमें स्मेल होती है वो इन्हीं एंजाइम्स की वजह से होती है। व्हाइट कलर होता है इन्हीं एंजाइम्स की वजह से होता है, इन्हीं ग्लैंड की वजह से, ये जो प्रोस्टेट ग्लैंड है हमारी, इसकी वजह से होता है। व्हाइट कलर हो गया और जो उसकी स्मेल होती है वो भी सब इसी की वजह से होती है, ठीक है। फिर फिर क्या होता है भाई यहाँ पर, हम्म फिर दो और ग्लैंड्स होती है, ये क्या होती है, दो ग्लैंड्स होती है नंबर में, ठीक है। कहाँ गई, एक तो प्रोस्टेट हो गई हमारी, दूसरी क्या होती है, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड हो गई हमारी, ठीक। एक और ये दो, ये क्या होती है, दो नंबर में ग्लैंड होती है हमारी, एक ये हो गई, एक ये हो गई, देखो दो ग्लैंड हो गई है ये, हाँ, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड जो होती है दो नंबर में होती है, ठीक है। इसे हम कॉर्पस ग्लैंड भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कॉर्पस ग्लैंड भी बोलते हैं इसको हम, कॉर्पस ग्लैंड भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इसको एक एंजाइम मिलेगा, ठीक है, जो इसकी मूवमेंट में यहाँ पर हेल्प करेगा। हम्म अच्छा एक चीज और, जो आ, क्या बोलते हैं, जो वीर्य <laughs> फिर भूल गई, जो वीर्य के अंदर शुक्राणु कोशिकाएं होती हैं, कहाँ लिखूं, यहाँ लिख देती हूँ, जो वीर्य के अंदर अंदर क्या होता है, शुक्राणु कोशिकाएं पाई जाती हैं, याद रखना, ठीक है, कोशिकाएं पाई जाती हैं। जो शुक्राणु कोशिकाएं होती है, कोई पूछ ले कहाँ पाई जाती है तो क्या बोलोगे, वीर्य के अंदर पाई जाती है, इसीलिए मैंने यहाँ लिख दिया है, ठीक है। अब अब यहाँ पर क्या होगा, जब ये इस वाली ग्लैंड में पहुंच जाएगी, कौन सी, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड में पहुंच गई, तो यहाँ ये यूरेथ्रा की यहाँ से इसी से पास होते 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 मुझे जो मूत्र मार्ग है इसे पास होते होते यहाँ से आउट हो जाएगा, एक नर के शरीर से बाहर इजैकुलेशन हो जाएगा। अच्छा एक चीज का खास ध्यान रखना है कि जो मेल्स में होता है ना, वो उनका जो यूरिन जो यूरिन का वे होता है और जो स्पर्म इजैकुलेशन का होता है वे, वो एक ही पाथ होता है, दोनों एक ही पाथ से बाहर जाते हैं। यूरिन भी उसी सेम पाथ से जाएगा और स्पर्म भी उसी पाथ से बाहर जाएगा। ओके, तो यही था पूरा खेल। आया ना मजा सीखने में, है ना, आया ना समझ में? बताओ जल्दी जल्दी, किसको समझ में नहीं आया है? हाँ अब नहीं बोलना कि हमको जो है ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम सिस्टम समझने में दिक्कत हुई, कोई नहीं बोलेगा अब, ठीक है। एक बार नहीं, दोबारा इस वीडियो को देखो खोल के, फिर से देखो, नहीं समझ में आ रहा है तो ठीक है, लेकिन देखना जरूर है। और जो बच्चे हमसे नए जुड़े हैं आज, तो प्लीज अगर आपको यहाँ से भी समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आज ही पहली क्लास थी इस चैप्टर की, ठीक है। इससे पहले के जो चैप्टर था उसका लिंक आपको मिल जाएंगे वीडियोस में, आप ऐप में जाके देखोगे तो वहां देखो। और आपको अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट करो, लाइक करो और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना, ताकि उनको भी समझने में इजी हो जाए और वो बोले कि हाँ मेरे दोस्त को भी ये सब चीजें आती हैं तो मुझे क्यों नहीं आती हैं। हम्म आज हम बात करेंगे स्त्री जनन तंत्र के बारे में। तो भाई बच्चा देखो, आगे बढ़ने से पहले ना ये जानना बहुत जरूरी है कि ठीक है, एक मेल की बॉडी क्या काम कर रही है, एक मेल की बॉडी क्या काम कर रही है, ठीक है, वो स्पर्म्स बना रही है, ठीक है। लेकिन एक जो फीमेल होती है ना, वो सिर्फ अपने जो उसके गैमीट बनते हैं ना, मतलब जो अगर हम उसके एग की बात करते हैं, अंडे की बात करते हैं, उसको बनाने के अलावा भी उसके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं, ठीक है। एक फीमेल बॉडी ना भगवान ने बहुत प्यार से बनाई हुई है, ठीक है, क्योंकि उसके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां होती है कि अच्छा उसको ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, बहुत सारे काम होते हैं। हम्म तो देखो कि स्त्री जनन तंत्र जो होता है, तंत्र प्रक्रिया के अतिरिक्त भी बहुत सारे कार्य करती है। जो स्त्री होती है, जो फीमेल होती है, क्या काम करती है, जैसे कि उसी के शरीर में निषेचन हो रहा है, ठीक है, निषेचन मतलब फर्टिलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि किसी मेल की बॉडी में होता है फर्टिलाइजेशन, नहीं ना, एक फीमेल की बॉडी में ही होता है, है ना। फिर जो भ्रूण बनता है, एम्ब्रियो बनता है, उसका डेवलपमेंट भी कहाँ होता है, फीमेल बॉडी में होता है। हम्म अगर गर्भ धारण की बात करते हैं, मतलब कंसीव करने की बात करते हैं, तो वो भी एक फीमेल बॉडी ही करती है, एक औरत ही करती है, आदमी कभी नहीं करता, ठीक है ना। फिर दुग्धन यानी कि अपने बच्चे को क्या कराना, फीड कराना, दूध पिलाना, ये भी एक औरत ही करती है, ठीक है। तो आप सोचो, मतलब भगवान ने क्या सोच के एक औरत का शरीर बनाया होगा कि भाई इतनी सारी जिम्मेदारियां तुम्हारे ऊपर हैं, है ना। क्रिएटिविटी है ये भगवान की, ठीक है। तो ये जो सारी चीजें हैं ना, तो इसी के हिसाब से क्या होता है, जो स्त्री जनन कुछ भागों में डिवाइड होता है। हम्म चलो देखते हैं कि वो कौन-कौन से भाग हैं, थोड़ा अच्छे से, ठीक है, इसको समझने की कोशिश करो। हाँ, हम्म नहीं समझोगे तो फिर देखो मेरा तो लॉस है नहीं, फिर आप मेरे को बोलोगे मैम समझ में नहीं आया था, मैं फिर वही कहूंगी प्रीवियस क्लास में जाओ वहां देखो, क्योंकि मैंने समझाया था तब आप बातों में बिजी थे, जैसे अभी बिजी हो। हम्म ठीक है, कुछ बच्चे हैं ना जो लिटरली इतने अच्छे से जवाब देते हैं ना, उनके कमेंट्स देख के बहुत अच्छा लगता है कि हाँ ये बच्चे बहुत पढ़ रहे हैं। हम्म, तो आप लोग क्यों नहीं बनते हो वैसे भी जो अभी बात कर रहे हो? बातें नहीं करो, पढ़ाई करो। चलो आगे बढ़े, चलो देखते हैं कि स्त्री जनन तंत्र ये चार भागों में बटा हुआ है। ठीक है, चार भागों में। तो भाई प्राथमिक जनन अंग, हम्म, तो प्राथमिक जनन अंग क्या है? अंडाशय। हाँ, अंडाशय मतलब ओवरी। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं प्राइमरी रिप्रोडक्टिव सेक्स ऑर्गन। हम्म, क्या है ये? प्राइमरी रिप्रोडक्टिव सेक्स ऑर्गन। ठीक है, और वहां पे मेल बॉडी में क्या था? वृषण था, है ना, वृषण है ना, टेस्टिस। ठीक है, ओके, तो ये हमारा है। हाँ, अब फिर आता है सहायक जनन अंग। हाँ, तो सहायक जनन अंग कौन से हैं भाई? तो वो है अंडवाहिनी। अंडवाहिनी, अंडवाहिनी को क्या कहते हैं हम? ओविडक्ट कहते हैं, ओविडक्ट। ठीक है, ओविडक्ट भी कहते हैं इसको, फेलोपियन ट्यूब भी कहते हैं। ठीक है, फेलोपियन ट्यूब। ठीक है, ये दोनों चीजें कहते हैं। ठीक है ना, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखता है, ये दोनों चीजें होती है। अंडवाहिनी को हम ओविडक्ट भी कहते हैं और फेलोपियन ट्यूब भी कहते हैं, राइट। चलो फिर क्या है हमारे पास? गर्भाशय, है ना, गर्भाशय मतलब यूटेरस, राइट। उसके बाद क्या है हमारे पास? गर्भाशय, क्या है? गर्भाशय ग्रीवा यानी कि कर्विक्स। ठीक है, फिर क्या आता है? योनि, योनि यानी कि वजाइना, करेक्ट। ये क्या है हमारे सहायक जनन अंग हैं, ये हमारे जो हेल्प करते हैं। हम्म, फिर हमारे पास आते हैं सहायक ग्रंथि। तो बच्चे हमारे पास सहायक ग्रंथियां कौन सी है? हम्म, एक तो स्तन ग्रंथियां यानी कि मेमोरी ग्लैंड है। क्या है? स्तन ग्रंथियां, जिनको हम क्या कहते, कहते हैं? मेमोरी ग्लैंड बोलते हैं, है ना।
मेमोरी ग्लैंड, ठीक है। दूसरी कौन सी है? ब्राथेलिया, ब्राथोलियन, ब्राथोलियन, ब्राथोलिन, ब्राथोलिन ग्रंथि, ठीक है, ओके। फिर लास्ट में आता है बाह्य जननांग, यानी कि जो बाहर होते हैं। ये तीनों क्या है? शरीर के अंदर है, ठीक है, एक फीमेल बॉडी के अंदर है, लेकिन ये बाह्य मतलब बाहर, आउटर जननांग, ठीक है, जनन अंग। तो ये क्या है? आ, कौन सा कलर ले यहाँ पर? चलो नहीं, वाइट तो नहीं लेते, यही ले लेते हैं। चलो ये क्या है हमारे? हाँ, वल्वा, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? वल्वा, ठीक, ओके। यहां तक क्लियर सभी को? हाँ, देखो स्त्री जनन तंत्र इन चारों भागों में बटा हुआ है कि भाई प्राथमिक जनन अंग है, ठीक है, क्या है वो? अंडाशय है, यानी कि ओवरी। अगर ओवरी नहीं होगी तो कोई काम भी नहीं होगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम्म फिर सहायक जनन अंग, सहायक मतलब जो हेल्प करते हैं वो वाले ऑर्गन्स, ठीक है, कि भाई ये जब बन गया है तो ये जिस जिस जगह बना है वहां से बाहर कैसे आएगा और जो स्पर्म अंदर तक पहुंचेंगे, है ना, वहां तक ये कैसे पहुंचेगा। हम्म फिर आते हैं ग्लैंड्स कौन सी हैं जो इन सब चीजों में हेल्प करती हैं, तो ये हमारी वो ग्लैंड्स हो गई हैं, ठीक है, जो जनन में मदद करती हैं। फिर लास्ट में बाह्य जननांग, यानी कि जो बाहर होते हैं, ठीक है, जो वल्वा। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। स्त्री जनन तंत्र के भाग और संरचना देखते हैं अब, ठीक है। अब हम बात करते हैं इनकी। तो सबसे पहले एक जोड़ी अंडाशय मौजूद होता है हमारे पास। ये क्या है? जोड़ी में मौजूद है, ठीक है। जोड़ी मतलब कि ये दो नंबर, दो हैं, एक इधर एक इधर। हाँ, वाहिनी तंत्र यानी कि डक्ट सिस्टम, किसमें? ओविडक्ट जो आता है, इसमें फैलोपियन ट्यूब आते हैं, जो ट्यूब्स आते हैं ये उसका सिस्टम है। हम्म फिर गर्भाशय यानी कि यूटेरस, ठीक, जहां पर हम औरत क्या करती है? गर्भ धारण करती है, उसे क्या बोलते हैं? गर्भाशय, ठीक। फिर आता है योनि यानी कि वजाइना, स्तन ग्रंथियां यानी कि मैमरी ग्लैंड्स और वल्वा, ठीक है ना। तो ये क्या है? ये भाग है जो अभी हमने देखे थे, ठीक है, पिछली स्लाइड में, ठीक है। ये सारे भाग अलग अलग चीजों में डिवाइड हो रखे थे, कौन किस में है और कौन किस में है। हम्म चलो इसके बाद हम देखते हैं स्त्री जनन तंत्र को। हम्म देखो स्त्री जनन तंत्र, ये एक फीमेल बॉडी है, ठीक है। ये जो फीमेल बॉडी है तो ये जो ऊपर का यहां तक का सिस्टम है ये क्या कहलाता है? एब्डोमेन कैविटी कहलाता है ये, ठीक है। ये क्या कहलाएगा? एब्डोमेन। ये क्या होता है हमारा? एब्डोमेन होता है ना, हाँ, तो ये क्या कहलाएगा? एब्डोमेन कैविटी कहलाता है, ठीक। ये एब्डोमेन कैविटी, ठीक है, ठीक है, पहला पार्ट। ये दूसरा हो गया एब्डोमेन कैविटी। ये जो यहां से, यहां से नीचे का पार्ट होता है ना, ये कौन सा पार्ट कहलाता है? ये पेल्विक रीजन कहलाता है, ठीक है, पेल्विक कैविटी, ठीक है, पेल्विक कैविटी कहलाता है ये, करेक्ट, ओके। तो ये जो पेल्विक कैविटी होती है इसी में क्या होता है, इसी में स्त्री जनन अंग, स्त्री जनन तंत्र होता है, यही पे इसी पेल्विक रीजन में होता है, ठीक है। इस और जो है ये इतना हिस्सा जो होता है ये कहलाता है पेल्विक कैविटी, जहां पर एक फीमेल बॉडी का रिप्रोडक्टिव सिस्टम मौजूद होता है। एब्डोमेन से नीचे, हम्म, एब्डोमेन से नीचे, यहाँ क्या है? एब्डोमेन कैविटी यहां तक आ रही है, इससे नीचे क्या है? पेल्विक रीजन है, ठीक है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं। चलो स्त्री जनन तंत्र, ठीक है। सबसे पहले हम इसकी संरचना देखते हैं कि बेसिकली इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है? इसका स्ट्रक्चर इस तरीके से भगवान ने बनाया ना, नेचर ने बनाया है कि सोचो कितनी, कितना छोटा सा यूट्रस होता है, ठीक है, सिस्टम कितना छोटा सा होता है कि अगर हम बात करें कि एब्डोमेन से नीचे, हमारे पेट से नीचे, तो कितना छोटा सिस्टम होता है, लेकिन कितने बड़े काम करता है ये कि एक औरत क्या करती है, एक नए जीव को जन्म देती है, है ना, एक नए जीव को जन्म दे रही है, ठीक है। तो सोचो कितना, मतलब कितने अमेजिंग चीजें हैं, हाँ, ठीक है। चलो तो सबसे पहले क्या होता है, देखो ये स्ट्रक्चर, हम इस तरीके से शुरुआत करते हैं इसके स्ट्रक्चर की कि भाई ये ऐसे आता है, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से बनाना सीख लेना, ठीक है। आगे जाओगे ना डॉक्टरी करने, ठीक है, बहुत काम आएगा, ठीक है ना। इसको समझ लेना। शुरुआत कहाँ से होती है इसके? अंडाशय से शुरुआत होती है हमेशा, ठीक है। अंडाशय होंगे, उससे क्या जुड़ेगी? फैलोपियन ट्यूब जुड़ती है, ठीक है। आप देखो, ओके, चलो ये इस तरीके से यहाँ से ये पतली सी होगी, चौड़ी हो जाएगी, फिर पतली सी आ जाती है, ठीक है। पतली सी होगी, चौड़ी हो जाएगी, फिर इस तरीके से पतली सी आ जाती है यहाँ पे। इस तरीके से फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं यहाँ पे। हम्म, इस तरीके से फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं। फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस क्या होते हैं? हमारी उंगलियों के जैसे, हाँ ऐसे, ठीक है। हम्म, फिर ओके, उसके बाद क्या होता है देखो, पहले इतना समझो, ठीक है। यहाँ क्या मौजूद होते हैं? ये रहे अंडाशय, ठीक है, यहाँ पे दोनों साइड, ठीक है। क्या है ये? अंडाशय। देखो ये इक्वल होता है पूरा, हाँ मैं बोर्ड पे बना रही हूँ ना तो हो सकता है कि थोड़ा सा ऊपर नीचे बन जाए, ठीक है, लेकिन आप बनाओ ना कॉपी के ऊपर तो ध्यान रखना, ठीक है, कि ये इक्वल होता है, ठीक। हम्म, ओके, आ, ठीक है। अच्छा ये हो गया, तो इसको नाम देते हैं पहले, ठीक है। ये क्या हुआ हमारा? अंडाशय। चाहो तो एक कॉपी पेन लेके साथ साथ इसको बनाना भी सीख लो कि मैम ने कहाँ से स्टार्ट किया था इसको बनाना। जैसे हमने टेस्टिस को देखा था ना बनाना कि सबसे आउटर लेयर से हम अंदर की तरफ आए थे, हम्म, बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे शुरुआत हम अंडाशय से करेंगे, फिर यहाँ से शुरू करते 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 हम वल्वा तक पहुंचेंगे, ठीक है ना। हम्म, तो ये क्या हो गया अपना अंडाशय हो गया, जिसको हम क्या कहते हैं? ओवरी कहते हैं, ठीक है। अब ये जो ओवरी होती है, ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, इसके साथ जुड़ी हुई नहीं होती है, ठीक है। यहाँ एक मेम्ब्रेन होती है, यहाँ क्या होती है? एक मेम्ब्रेन होती है जिससे जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। इस मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं हम? ये जो मेम्ब्रेन है इसको क्या बोलेंगे हम? मीजो, मीजोवेरियन मेम्ब्रेन, ठीक है। ये मेम्ब्रेन जो ये काफी दूर बना है, इसका मतलब ये नहीं कि इतना दूर होता है, इतना दूर नहीं होता। ये आपको समझाने के लिए मैंने इतना दूर बनाया है कि ये दोनों एक, एक जो है बीच में एक मेम्ब्रेन से जुड़े हुए होते हैं, एक झिल्ली से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। वो झिल्ली यहाँ दिखाने के लिए मैंने इतना गैप दिखाया है, इसलिए बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना आप, ठीक है ना। चलो ठीक है, अब ये जो अंडाशय है ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस के साथ क्या है, एक मेम्ब्रेन के थ्रू जुड़ा हुआ है, ठीक है, लटका हुआ है मतलब, ठीक है ना, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, देखो ये पतली से नलिकाकार आ रही है ना एक, ये जो नलिकाकार स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलेंगे हम? ये जो नलिकाकार स्ट्रक्चर है ये है अंडवाहिनी, अंडवाहिनी यानी कि फैलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब या फिर ओविडक्ट भी कहते हैं हम। हमने यही बात करी थी ना कि जो फेलोपियन ट्यूब हो या ओविडक्ट हो, दोनों सेम चीज है, कंफ्यूजन नहीं रखना है बिल्कुल, ठीक है। हम्म, चलो अब ये तीन चीजें क्लियर हो गई हमारी, है ना। ये तीन चीजें कि भैया अंडाशय है, अंडाशय एक मेम्ब्रेन जिसको हम मीजोवेरियन मेम्ब्रेन कहते हैं, उससे इन फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस के साथ ये जुड़े हुए हैं, ठीक है। हम्म, ओके। उसके बाद क्या होता है भाई, अब ठीक है, जैसे सेम यहाँ है बिल्कुल सेम यहाँ होगा, ठीक है, लेकिन मैं एक ही तरफ लिख रही हूँ, ठीक है ना, समझ जाना। फिर ये जो प्रोजेक्शन होता है ना, ये जो होता है इस तरीके से आता है ये, ठीक है, ये स्ट्रक्चर इस तरीके से होता है, ठीक है, ऐसे आता है ये, करेक्ट, ऐसे ही होता है ना बिल्कुल, ठीक है। अब यहाँ क्या होता है, यहाँ पर तीन परतें होती हैं, ठीक है। तो जो सबसे बाहर वाली, सबसे बाहर वाली जो लेयर हो गई, जिसको हम रेड कलर से दिखा रहे हैं, ठीक है, ये एक लेयर हो गई है ना। मोटी इसलिए कर रही हूँ इसको ताकि आप लोग कंफ्यूजन में मत आना कि मैम दिखाई नहीं दे रहा है, ये नहीं हो रहा है, ठीक है, इसलिए इसको मोटा कर रही हूँ मैं ताकि आपको दिखाई दे जाए, ठीक। ये हमारी क्या है, पहली लेयर है, ठीक है। इस लेयर को क्या बोलते हैं हम, सबसे पहली वाली को परिगर्भ, परिगर्भ, ठीक है, ठीक है, परिगर्भ, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम पेरीमेट्रियम, ठीक है। क्या बोला इसको, पेरीमेट्रियम बोला। अब इसके अंदर एक और लेयर पाई जाती है, ठीक है, इसके अंदर एक और लेयर पाई जाती है। देखो एक और लेयर दूसरी मैं ग्रीन कलर से बना रही हूं, दिखाई दे रही है ना, ठीक है, ये हो गई हमारी दूसरी लेयर। ये जो दूसरी लेयर है ये बच्चा क्या कहलाती है बेटा बताओ? ये कहलाती है मध्य स्तर, जिसको क्या बोलते हैं हम? मायो, मायोमेट्रियम, मायोमेट्रियम कहते हैं जिसको हम, ठीक है ना। अब इसके बाद इसके अंदर एक और लेयर पाई जाती है, ठीक है, ओके ना। इसके अंदर एक और लेयर इस तरीके से पाई जाती है, ठीक है ना, इस तरीके से पाई जाती है एक और लेयर, ठीक है। ये जो तीसरी लेयर होती है बेटा, इसको क्या कहते हैं बताइए? इस तीसरी लेयर को कहते हैं अंतः, क्या कहते हैं? अंतः, जल्दी जल्दी बताओ क्या कहते हैं इसको? अंतः गर्भाशय, अंतः गर्भाशय स्तर, ठीक है, जिसको हम एंडोमेट्रियम भी कह सकते हैं, ठीक है, कह सकते हैं मतलब कहते हैं एंडोमेट्रियम, ठीक है, इस तरीके से। तो ये क्या हो गई, हमारी तीन परतें मौजूद हो गई, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको ये डायग्राम बनाना सिखा रही हूँ, इसके बाद हम शुरू से लेके आखिर तक यहाँ पहुंचेंगे ना, तो आपको एक एक चीज समझाऊंगी आगे चल के, अभी इसी लेक्चर में कि अच्छा ये ये है, ये ये है, ये है, ये ये है, ठीक है। तो कंफ्यूजन मत रखो, यहाँ मैं सिर्फ आपको समझा रही हूँ कि अच्छा बच्चा ये ये होता है, ये ये लेयर्स ऐसे होती हैं, ठीक है। बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं रखना है कहीं पे भी, जैसे पढ़ा रही हूँ पढ़ लो, आप सभी को समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो जी बच्चा, इसके बाद क्या होता है कि ठीक है चलो ये हमारे पास आ गई। हम्म, उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, चलो व्हाइट कलर उठाते हैं, हाँ ओके। इसके बाद यहाँ पर ना इस तरीके से एक संरचना मौजूद होती है, ठीक है, ये संरचना मौजूद हो गई। इसको क्या बोलोगे आप? गर्भाशय ग्रीवा बोलोगे। ये जो हुआ ये क्या हुआ? अच्छा इधर चलो मैं ऊपर करके कर देती हूँ, आपको दिखाई नहीं देगा हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। ये जो संरचना है, हम्म, ये वाली जो संरचना है क्या कहलाएगी? गर्भाशय ग्रीवा, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे हम गर्भाशय ग्रीवा को? हाँ, कर्विक्स बोलेंगे, कर्विक्स, ठीक है। अब ये जो गर्भाशय ग्रीवा होती है ना, इसके बाद एक फनल जैसा इस तरीके से ऐसे करके आ, ऐसे करके स्ट्रक्चर आता है, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है। और ये क्या है, ये वजाइना की ओपनिंग हो जाती है यहाँ नीचे, ठीक है। अब ये जो स्ट्रक्चर है क्या कहलाता है? हम्म, ये वाला जो पोर्शन है ना बेटा, ये वाला पोर्शन, ये क्या कहलाएगा? योनि। योनि मतलब वजाइना। ये वाला स्ट्रक्चर क्या कहलाएगा? योनि कहलाएगा, ठीक है। और ये जो पतली सी ये जो कैनाल है, ये वाली कैनाल, ये क्या कहलाएगी? ये कहलाएगी कि गर्भाशय, गर्भाशय नाल, जिसको क्या बोलते हैं हम? सर्विकल कैनाल, ठीक है, सर्विकल कैनाल, ठीक है ना। बिल्कुल यहां तक किसी को कोई डाउट? देखो कितने अच्छे तरीके से एकदम दूर दूर साफ सुथरे तरीके से मैंने कोशिश करी है समझाने की कि अच्छा ऐसा एक फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऐसा बना हुआ होता है उसके एब्डोमेन से नीचे, है ना, उसके पेल्विक रीजन में ये होता है, ये पूरा उसका सिस्टम है, ठीक है। ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस है ना, ये बहुत मोटी बन गई है, ऐसी नहीं होती है, ठीक है। चलो एक बार दिखा देती हूँ, फिर बोलोगे कि मैम समझ में नहीं आ रहा है। ये हम्म, ये ऐसी होती हैं, चल जा, ऐसी होती हैं ये, ठीक है, ये होती हैं। फिर आप बोलोगे मैम आपने तो इतने मोटे मोटे ये हाथ बना दिए हैं किसी के, ये इस तरीके से होती हैं, ठीक है ना। ओके चलो ये ये है ना, ओके चलो अब हम एक एक करके क्या करते हैं, इसके पार्ट्स को समझने की कोशिश करते हैं। हाँ जी, तो चलिए इसको अब एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। शुरुआत करेंगे हम अंडाशय से, ठीक, चलो ओके। तो बच्चा सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, ओवरीज आते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, अंडाशय।
ठीक है, चलो ये क्या है देखो, ये एक फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, ठीक है। यहाँ क्या है, ये जो पोर्शन होता है ये अंडाशय कहलाता है। देखो ये क्या है, बताया था ना, ये क्या है हमारा अंडाशय है, ठीक है। हाँ कहाँ बताया था अंडाशय, ये रहा, ठीक है, ये रहा, ठीक है, ओके। चलो ये क्या है, अंडाशय है। हम्म चलो इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि बेसिकली क्या होता है। तो ये क्या होता है अंडाशय, ये क्या होता है बच्चा, प्राथमिक लैंगिक अंग होता है ये, ठीक है। ये क्या होता है, प्राथमिक लैंगिक अंग होता है एक फीमेल की बॉडी में, ठीक। फिर इसके बाद क्या कह सकते हैं हम कि भाई ये क्या होता है, ये अंडाकार होता है। ये तो इसको आप देख के ही पहचान जाओगे कि ये अंडाकार है, है ना। ये क्या है, अंडाकार है, है ना। अब इसकी आ, क्या बोलते हैं, ये क्या होता है, ये, ये आ, इसकी लंबाई की बात करें हम तो लंबाई क्या है बच्चा इसकी, दो से चार सेंटीमीटर इसकी क्या है लंबाई, है ना, दो से चार सेंटीमीटर क्या है इसकी लंबाई है, ठीक है। चलो उसके बाद ये क्या है, ये पेल्विक, हाँ ये क्या है, आ, पेल्विक। पेल्विक को क्या बोलेंगे बेटा हम, पेल्विक को क्या बोलेंगे, देखो दूसरे कलर से दिखा देते हैं, श्रोणी भाग। पेल्विक जो रीजन होता है उसको क्या बोलेंगे हम, श्रोणी भाग, ठीक है। पेल्विक रीजन में पाई जाती है ये, ठीक है, पाई जाती है, पाई जाती है, ठीक है। अब क्या कह सकते हैं कि भाई इसमें क्या होता है, हाँ इसमें क्या होता है कि जो अंडाशय, ये जो अंडाशय है, अंडाशय एक मीसोवेरियन, मीसोवेरियन से चिपकी हुई होती है, चिपकी हुई, है ना। बताया था ना कि ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है इनसे इतनी दूर क्या होता है, दिखाया था ना, अंडाशय होता है और एक मेम्ब्रेन वहां मौजूद होती है उन दोनों के बीच में, है ना, जिससे, जिस मेम्ब्रेन को हमने क्या बोला, मीजोवेरियन मेम्ब्रेन बोला उसको हमने, कि उसी से क्या होती है, चिपकी हुई होती है, ठीक है, ओके। चलो इसके बाद क्या बोलेंगे हम, ये गर्भाशय से जो एक लिगामेंट पाया जाता है, गर्भाशय, गर्भाशय से लीगामेंट, कौन सा लीगामेंट है बेटा? हाँ, ओवेरियन लीगामेंट, ओवेरियन लीगामेंट, ठीक है, उससे क्या होती है? जुड़ी हुई होती है, जुड़ी रहती है, ठीक है, ओके। और बच्चा और क्या कह सकते हैं इसमें हम? हाँ, इंपॉर्टेंट बात, हाँ इंपॉर्टेंट चीज, स्टेरॉइड हार्मोन, स्टेरॉइड हार्मोन्स, ठीक है। और दूसरी चीज, एक और चीज कि पतली उपकला, उपकला से ढकी हुई होती है इस, ठीक है, ठीक है ना। ये अंडाशय क्या है? ये पतली उपकला से ढकी हुई होती है, होता है, होता है, होता है, ठीक है। और यहाँ क्या होता है? स्टेरॉइड हार्मोन होते हैं। तो ये बेसिकली ये सारी चीजें क्या है हमारी अंडाशय के बारे में है। हम्म, ओके। तो अब हम ये भी जानते हैं, चलो अच्छा वो नेक्स्ट पेज पे देखेंगे हम, ठीक है। तो बेसिकली ये सारी कॉमन चीजें हैं इसके बारे में, ठीक है, ध्यान रखनी है। लिख लो चाहे तो बच्चा, एक कॉपी पेन लेके बैठा करो कि अगर मैम कुछ बता रही है इस तरीके से एरो लगा के, तो वो शॉर्ट में होता है कि आपको क्विक रिवीजन हो जाए इससे, ठीक है, वरना बुक में ढूंढते फिरोगे नहीं दिखाई देगा जल्दी से। ये क्यों होता है? एरो क्विक रिवीजन के लिए होता है कि जल्दी से आपको रिवाइज हो जाए सारी चीजें, ठीक है। चलो, हर, हर एक अंडाशय के बाहर की ओर क्या होती है? एक पतली जन, जनन एपिथेलियम, एपिथेलियम क्या बताया था? उपकला, हाँ, से स्तरित होता है और अंदर अंडाशय पीठिका होती है जिसमें दो भाग हैं, एक तो कॉर्टेक्स होता है, ठीक है, है ना, और दूसरा केंद्रीय मेड्यूला, ठीक है, करेक्ट बिल्कुल। फिर है अंडाशय के मेडुलरी भाग में अनेक अंडाकार गोल संरचनाएं बिखरी हुई होती हैं, ठीक, उन्हें क्या कहते हैं? प्राथमिक पुटिकाएं या फिर अंडाशय पुटिकाएं कहते हैं, ठीक है ना। ये परिपक्व, परिपक्व गलत लिखा गया, हम्म, ये परिपक्व होने पर ग्राफियन फॉलिकल बनाती है, ठीक, बिल्कुल, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखो, अगर हम अंडाशय की बात कर रहे हैं ना बच्चा, हम्म, ये क्या है हमारा? ये हमारा अंडाशय है, ठीक है। अब ये जो अंडाशय है ये दो भागों में होता है, दो भागों में, ठीक है। देखो मैं इसको पूरा जो कलर कर रही हूँ ना, ये पूरा ठीक है, ये दो भागों में होता है। देखो आ, इसके बीच में एक ये red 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 दिख रहा है सबको? चलो, ये जो रेड वाला भाग है वो क्या है? मेड्यूला है ना। और ये जो येलो वाला पार्ट है वो क्या है? कॉर्टेक्स। ठीक है, और इसको क्या बोलेंगे हम पूरे को? इसको बोलते हैं हम स्ट्रोमा। अगर हम पूरे की बात करेंगे, ये जो पूरा कुल मिला के जो सारा है वो क्या कहलाएगा? स्ट्रोमा कहलाएगा। और यही स्ट्रोमा आगे चलकर आगे चलकर कॉर्टेक्स और मेड्यूला में डिवाइड हो जाता है। ठीक है, तो अंडाशय क्या है? दो भागों में डिवाइड हो रहा है। अगर ये पूरा है तो स्ट्रोमा कहलाएगा, और जब ये आगे चल के डिवाइड हो रहा है तो भैया कॉर्टेक्स और मेड्यूला, ये दो चीजें कहलाएंगी। मेड्यूला क्या है? रेड वाला पोर्शन, और जो कलरिंग है येलो येलो, ये क्या है? कॉर्टेक्स। करेक्ट, बिल्कुल यहां तक समझ में आया सबको? उफ, चलो आगे बढ़े। हाँ चले आगे, चलो अब आता है अंडवाहिनी। ठीक, देखो अंडवाहिनी क्या होता है? ये जो है मतलब कि अंडे को ले जाने वाली, ये कहलाएगी अंडवाहिनी, है ना। ठीक है, ये होती है हमारी अंडवाहिनी। करेक्ट, बिल्कुल। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम अंडवाहिनी के बारे में बात करते हैं तो क्या बात करोगे इसके बारे में? हाँ, अंडवाहिनी के बारे में क्या बात करोगे बताओ। ओके, चलो इसके बारे में हम क्या बात करेंगे कि भाई जो अंडवाहिनी है ये क्या है? अंडाशय, हाँ, पर एक पर एक कीपाकार, कीपाकार क्या है? नलिका, नलिका संरचना है। ठीक है, ये क्या है? अंडाशय पर एक कीपाकार नलिका संरचना है। कीपाकार क्या हो गया? कीप जैसा। ये कैसा है? कीप जैसा, है ना, कीप फनल जैसा, ऐसी संरचना है ये। ठीक है, ओके। फिर क्या कह सकते हो? जो लेयर है, है वो इस अंडाशय की, आ, इसकी जो अंडवाहिनी जो होती है, मतलब जो अंडे को लेके जाती है, उसकी जो लेयर होती है वो कैसी होती है? सिलिएटेड होती है। <clears throat> ठीक है, सीलिएटेड मतलब जल्दी बताओ क्या होती है सीलिएटेड मतलब? पक्ष्माभिक, ठीक है, यानी कि उसमें बालों जैसा स्ट्रक्चर होता है, छोटे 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 बाल होते हैं उसके अंदर, ठीक है, करेक्ट बिल्कुल। अब ये क्या होती है बेटा, ये 10 से 12 सेंटीमीटर होती है इसकी लंबाई, ठीक है। अब ये क्या होती है, अगर हम कहें तो ये आगे की तरफ जो होती है अंडाशय की तरफ खुली हुई होती है <coughs> अगर आप लिखना चाहो, और पीछे की तरफ ये गर्भाशय की तरफ खुली हुई होती है। हम्म, तो इसके बाद हम ये भी कह सकते हैं कि भाई ये जो है ये तीन भागों में डिवाइड होते हैं, जो अंडवाहिनी है ये तीन भागों से मिलके बनी हुई होती है, ठीक है। <clears throat> चलो इसको एक बार देख लेते हैं, इसका स्ट्रक्चर, हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। देखो एक ही तरफ का बना रहे हैं, आ, ठीक है। ये क्या है, ये ये अंडाशय हो गया, ठीक। ये क्या है, ये गर्भाशय है ना। ये क्या है, अंडाशय है ना, ये अंडाशय हो गया, ठीक है। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, हमने अभी तक इसकी बात करी, ठीक है। किसकी बात कर ली हमने अभी तक? अभी तक बेटा हमने इसकी बात करी है, ये जो हमारा अंडाशय है, अभी हमने इसकी बात करी थी। अब हम किसकी बात कर रहे हैं, अब हम इसकी बात कर रहे हैं। ये क्या है, फेलोपियन ट्यूब है, ठीक है, ठीक, फेलोपियन ट्यूब अंडवाहिनी। तो बच्चा इसमें क्या है, ये तीन भागों से मिलके बनी हुई है। सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, सबसे पहले ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है ना, इसकी बात करेंगे हम, ठीक है। ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, ठीक है, पहला पार्ट ये हो गया, दूसरा यहां पर आ जाएगा, तीसरा यहां से यहां आ जाएगा, ठीक, ओके। तो जो सबसे पहला वाला पार्ट होता है वो क्या कहलाता है, हाँ, ये जो सबसे पहला वाला पार्ट है वन टू थ्री, तो अगर हम पहले पार्ट की बात करते हैं तो क्या कहलाता है वो, हम्म, जल्दी बताओ क्या होता है पहला वाला पार्ट? कीपा, कीपा, जिसको क्या बोलते हैं हम, इनफंडिबुलम, ठीक है, इनफंडिबुलम कहते हैं कीपा को, ये वाला पार्ट जो है कीपा, ठीक। ये क्या होता है, ये फनल की शेप का होता है बेटा, ठीक है। ये अंडाशय के ऊपर, ये अंडाशय के ऊपर एक फनल की शेप, फनल कैसी होती है, ऐसे करके ऐसे होती है ना, है ना। तो देखो ये फनल की शेप का है ना, बिल्कुल ये अंडाशय के ऊपर फनल की शेप का है, ठीक है। ये क्या है, फनल की शेप का है ये, ठीक है। अंडाशय के ऊपर क्या है, फनल की शेप का, फनल की शेप का या कीप की शेप का कह सकते हो, ठीक है। जो आगे चल के क्या हो रहा है, ये उंगली नुमा, ये क्या है, अंगुली नुमा प्रवर्ध, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, येलो कलर लेना था। <laughs> ये क्या कहलाएंगे, फिम्ब्री, ठीक है, क्या कहलाए ये, फिम्ब्री, उंगली नुमा प्रवर्ध, ये क्या कहलाते हैं, फिम्ब्री कहलाते हैं। हम्म, तो ये क्या होते हैं, ये आगे की ओर उंगली नुमा, उंगली नुमा प्रवर्ध जो फिम्ब्री है इनके पास होते हैं, ठीक है। अब इसका काम क्या है ये बताओ आप। ये जो फिम्ब्री है, ये जो फिम्ब्री है, इसका काम क्या है, जो उंगलियों की तरह ये ऐसे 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 कर रहा है ना, इसका काम क्या है, जल्दी से बताओ इसका काम क्या है। हम्म, देखते हैं किस किस को आ रहा है, क्योंकि मैम इतनी देर से तो ब्लैक बोर्ड पे बनाई जा रही है, बनाई जा रही है, समझ में नहीं आ रहा है कि आप लोग को समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, आप लोग बता ही नहीं रहे हो। हाँ चलो ठीक है, ये जो प्रवर्ध है ना उंगली नुमा, ठीक है, यानी कि जो फिम्ब्री है, इसका काम क्या है ये पता है कैसे करता है, ये ऐसे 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 इसकी उंगलियां ऐसे चलती रहती हैं, ऐसे पूरे टाइम ऐसे करता है ये। जब भी अंडाशय से एक भी एग बाहर रिलीज होता है, हम्म, फटाक से उसको पकड़ लेती है ये। सोचो कितना अमेजिंग है ना, जैसी अंडाशय से एक भी एग बाहर की ओर निकलता है ना, ये बिल्कुल मिस नहीं करती, उसको पकड़ लेती है, है ना। तो ये क्या करती है, ये जो अंडे होते हैं, जो एग्स होते हैं, उनको पकड़ने का काम करती है। जैसे कहता था ना वो मोगैम्बो खुश हुआ, अपने बालों को ऐसे करता रहता था, ऐसे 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 करके, तो ये भी बिल्कुल ऐसे ही करती है, ठीक है। तो ये अंडाशय से क्या करती है, जो उसके एग होते हैं, अंडे होते हैं, उनको इकट्ठा करने का काम करती है। ओके, क्लियर है यहाँ तक? हाँ जो अंडाणु होते हैं, हैं अंडाणुओं को क्या करती है ये? इकट्ठा करती है, इकट्ठा, ठीक है ना, ओके। चलो उसके बाद क्या आता है दूसरा, फिर जो दूसरा नंबर आता है वो आता है तुम्बिका। क्या होता है ये? तुम्बिका, ठीक है। दूसरा क्या हुआ बेटा? तुम्बिका। तुम्बिका को क्या बोलते हैं हम? एम्पुला। हम्म, एम्पुला बोलते हैं। ये क्या होता है? कीप का अगला भाग होता है, ठीक है। ये कीप हो गई, ये उसका अगला भाग हो गया, जिसको क्या बोला हमने? एम्पुला बोला, ठीक है। अब बेटा एम्पुला में क्या होता है बच्चा? हाँ, एम्पुला ये क्या होता है? ये फूला हुआ रहता है, ये फूला हुआ पोर्शन होता है इसका, ठीक है। क्या हुआ? ये फूला हुआ पोर्शन, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? तुम्बिका बोलते हैं, ठीक, ओके। चलो अब इसके बाद क्या आता है? इसके बाद बताओ जल्दी से, तुम्बिका के बाद तीसरा पार्ट कौन सा है इसका, फैलोपियन ट्यूब का? बोलो। हाँ, कौन सा पार्ट है तीसरा? इस्थमस। क्या है? इस्थमस। ये क्या होता है? ये तुम्बिका से थोड़ी चौड़ी नलिका होती है, ठीक है। ये तो, ये क्या होती है? उससे चौड़ी होती है, चौड़ी संरचना है ये। इसका काम क्या है? अंडाणुओं को आगे ले जाना, ठीक है, अंडाणुओं को आगे ले जाना इसका काम है, ठीक है। ये क्या कर रहा है देखो, अंडाशय क्या कर रहा है? अंडा बना रहा है। ये अंडा से पक जैसे बाहर निकाला, इसने क्या किया? एकदम लपक लिया उसको, बिल्कुल नहीं छोड़ा। जैसे बंदर होता है ना, केला देख लेता है बंदर, पक से लपक लेता है, छोड़ता नहीं है बिल्कुल भी। हम्म, बिल्कुल। ये क्या करता है, जो उंगली नुमा प्रवर्ध है, ये फटाक से इसको पकड़ लेते हैं। अब पकड़ लिया, ठीक है। अब क्या होता है ना बच्चा, अगर सपोज करो कि यहां से कोई स्पर्म अंदर आ गया, ठीक, इधर से क्या हुआ, अंडाणु आ गया, ठीक है। अब चलो वो यहाँ पे पहुंच गया, ठीक, यहाँ पहुंच गया, यहां से स्पर्म आ गया, स्पर्म यहां से पहुंचते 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 ये यहाँ पहुंच गया है, ठीक है। स्पर्म अगर यहाँ पहुंच जाता है तो क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, निषेचन हो जाएगा, ठीक है। अगर ये स्पर्म यहाँ पहुंच गया तो ठीक, और नहीं पहुंचा तो क्या होगा, ये यहीं पे क्या होगा, जो अंडाणु होता है क्या होता है, फट जाता है, रप्चर हो जाता है। और वो क्या होता है, ये जो मासिक धर्म होता है, ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, उसके जैसे क्या होता है, उस मेंस्ट्रुअल साइकिल में क्या होता है, वो जो रप्चर हो जाता है ना जो एग, वो ब्लीडिंग के रूप में बाहर आ जाता है, ब्लीडिंग के फॉर्म में, ठीक है। हम्म तो इससे आप क्या समझे, अगर मैं कहती हूँ कि भाई ये इस जगह जो है, ये स्पर्म इसके साथ मिलता है और निषेचन करता है, तो ये क्या कहलाएगा? हाँ, तो हम ये कह सकते हैं कि भाई ये तुम्बिका या एम्पुला वो जगह है जहां फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है, यानी कि निषेचन कहाँ होता है, तुम्बिका। तो ये क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि भाई निषेचन एक मादा शरीर में किस जगह होता है, तो आप क्या कहोगे, तुम्बिका, यानी कि एम्पुला में होता है। इस चीज को नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट, ठीक है। बिल्कुल यहां तक कोई दिक्कत, कंसेप्ट क्लियर है, आगे बढ़े, ठीक है। अब बताओ हमने क्या क्या कवर किया अभी तक। तो बच्चे हमने क्या कवर किया, सबसे पहले हमने अंडाशय कवर कर लिया, ठीक है, हमने समझा ये क्या होता है। फिर अब हमने क्या कवर किया, हमने फैलोपियन ट्यूब को, ये जो अंडवाहिनी है इसको कवर कर लिया हमने, ठीक है, कि भैया ये तीन पार्ट में होते हैं और यहाँ पे एम्पुला ऐसी जगह है जहां निषेचन होता है। हम्म ठीक है, ओके। अब क्या आएगा इसके बाद, हम्म चलो इसके बाद देखते हैं हम गर्भाशय। हम्म गर्भाशय, चलो तो अगर हम गर्भाशय की बात करते हैं तो ये गर्भाशय जो होता है इसकी लेंथ कितनी होती है? हाँ, कितनी होती है इसकी लेंथ, बताओ जल्दी से। एक गर्भाशय की लेंथ कितनी होती है? हम्म बताओ बताओ। इसकी लेंथ होती है अप्रोक्स, अप्रोक्स मतलब लगभग एट सेंटीमीटर, ठीक है। अब हमारी एनसीईआरटी के हिसाब से इसका शेप कैसा है? हाँ, हमारी एनसीईआरटी क्या करती है भाई, बहुत टिपिकल चीजें डाल देती है, बहुत ज्यादा। तो हमारी एनसीईआरटी कहती है इसका शेप कैसा है, उल्टे नाशपाती की तरह, उल्टी नाशपाती की तरह होती है, ठीक है, नाशपाती की तरह आकार, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद फिर हम कह सकते हैं कि भाई जो अंडवाहिनी का पिछला हिस्सा होता है, ठीक है, अंडवाहिनी का कहीं कहीं पिछला भी लिखा होता है, कहीं कहीं आगे, मतलब डिपेंड करता है, ठीक है, कि आप कैसे बोल रहे हो। हाँ, तो अंडवाहिनी का हिस्सा क्या होता है, चौड़ा होकर, चौड़ा होकर पेशीय संरचना का निर्माण कर देता है ये, ठीक है। क्या कर रहे हैं, पेशीय संरचना, पेशीय संरचना का निर्माण कर रहा है, जिसको हम क्या कहते हैं, गर्भाशय कहते हैं। क्या बोला जिसको, गर्भाशय, ठीक है, बिल्कुल। हाँ, अंडवाहिनी का हिस्सा आगे जो चल के थोड़ा चौड़ा हो जाता है और पेशीय संरचना को बना देता है, तो उस संरचना को हम क्या कहते हैं, गर्भाशय। हम्म, अंडवाहिनी क्या होती है देखो, ठीक है, रफली बना रही हूँ। तो ये अंडवाहिनी क्या है, ये है, ये आगे चल के क्या कर रही है, चौड़ा हिस्सा बना रही है देखो, ठीक है, और ये चौड़ा हिस्सा क्या कहला रहा है, गर्भाशय कहला रहा है, है ना। कितना सिंपल लैंग्वेज है देखो। अंडाशय जो क्या कर रहा है, आगे चल के अपने जो हिस्से को चौड़ा बना रहा है, ठीक है, और वो चौड़ा हिस्सा कैसा है, पेशीय संरचना है, मस्कुलर है, हम्म, तो उसको क्या बोल रहे हैं हम, गर्भाशय बोल रहे हैं, करेक्ट, बिल्कुल। हम्म, चलो अब हम जानते हैं, इसको मिटा देते हैं, है ना, ठीक है। चलो हम जानते हैं जो गर्भाशय की जो भित्ति होती है उसमें तीन स्तर होते हैं। हम्म? जो गर्भाशय होती है, गर्भाशय की भित्ति, गर्भाशय भित्ति, भित्ति के तीन आ, के ती, आ, के तीन क्या होते हैं, स्तर होते हैं, या फिर तीन लाइनिंग बोल सकते हो, तीन लेयर बोल सकते हो, है ना, होते हैं। तो सबसे पहला कौन सा होता है, हाँ, सबसे पहला आपका हुआ पतला झिल्ली में, पतला झिल्ली में, हाँ ठीक। दूसरा क्या हुआ, मध्य मोटा, है ना, और तीसरा क्या हुआ, आंतरिक, आंतरिक ग्रंथिल स्तर, ठीक है, करेक्ट, बिल्कुल ये तीन होते हैं। चलो अगर हम इन तीनों की बात करते हैं तो पतला झिल्ली में जो होता है उसको हम क्या कहते हैं? परी, परी, वो वाली परी नहीं, आगे भी सुन लो, परी गर्भाशय, ठीक है, परी गर्भाशय, ठीक है। और इसको क्या बोला हमने? आ, एपिथेलियम, एपिथेलियम पेरीमेट्रियम। अच्छा देखो एक चीज और सुनो, हाँ ध्यान देना थोड़ा सा। गर्भाशय, गर्भ का आश्रय, ठीक है, आश्रय क्या होता है? जहां हम रहते हैं। गर्भ क्या हुआ? बच्चा जहां पर होता है, यानी कि बच्चे का आश्रय, बच्चा जहां पर रहेगा। चीजों को मतलब कितना सोच समझ के नाम दिया गया है ना, गर्भ का आश्रय। हाँ हम्म, पता है अगर आप लोग थोड़ा सा मतलब इमोशनल होकर चीजों को समझोगे ना तो बहुत अच्छे तरीके से समझोगे कि नेचर ने कितने सुंदर तरीके से ना एक मतलब मेल और फीमेल को बनाया है, एक, कि एक फीमेल बॉडी को ऐसे बनाया है कि वो एक संतान को जन्म दे सकती है, उसका पालन पोषण कर सकती है अच्छे तरीके से, ठीक है। इसीलिए कहते हैं कि माँ का होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि बच्चा एक माँ के साथ ज्यादा अच्छे से बड़ा हो सकता है, उसको पोषण मिलेगा, ठीक है, उसकी माँ उसको फीडिंग करवाती है, ठीक है, जो कि एक मेल नहीं करवा सकता है ना। तो कितनी सारी जिम्मेदारियां एक औरत के शरीर पे होती हैं। हम्म, अमेजिंग क्रिएशन है ना गॉड का। चलो फिर आता है मध्य मोटा, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं हम? आ, गर्भाशय पेशी स्तर, गर्भाशय पेशी स्तर, हाँ, आ, मध्य स्तर, मध्य स्तर, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? मायोमेट्रियम बोलते हैं, ठीक है, मायोमेट्रियम। अच्छा मायो से क्या है? मसल्स, ठीक है, मायो से क्या है? मसल्स।
इसका मतलब ये जो मध्य स्तर है वो किससे बना हुआ है? मसल्स से बना हुआ है, ठीक है। ये क्या होता है? ये थोड़ा मोटा होता है ये स्तर, ठीक है ना, इसीलिए मध्य मोटा बोला गया। जो मध्य में मोटा स्तर है, ठीक है, वो क्या है? मायोमेट्रियम है और ये मसल से बना हुआ होता है, ठीक है। फिर तीसरा हमारे पास आता है आंतरिक ग्रंथिल स्तर, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे हम? अंतः अंतः स्तर, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? एंडोमेट्रियम बोलते हैं। हम्म, एरो लगा दिया, एंडोमेट्रियम, ठीक है। अब गर्भाशय में, अब ये क्या है? ये क्या कहलाता है? गर्भाशय है ये, ठीक है। और गर्भाशय में ही क्या होता है? भ्रूण। गर्भाशय में क्या होता है? भ्रूण का निर्माण, ठीक है, भ्रूण का निर्माण। ओके, अब यहां पर एक और चीज आती है, गर्भाशय ग्रीवा। जगह नहीं बची, हम्म, जगह नहीं बची, कोई बात नहीं, आ, चलो कोई बात नहीं, इसको हम जगह बना लेते हैं अभी। आ, हाँ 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 हाँ, चलो आ गई जगह, ठीक है, आ गई जगह हमारे पास। आ, कौन सा पेन ले, चलो पेन ले लिया, चलो ठीक है। अब एक चीज आती है गर्भाशय, हाँ, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला था? गर्भाशय ग्रीवा को कर्विक्स बोला था, है ना। कर्विक्स भी बोलते हैं इसको, सर्विक्स भी बोलते हैं, मतलब कुछ भी बोल दो तो कंफ्यूजन मत रखना बिल्कुल, ठीक है। अब ये क्या होता है, जो गर्भाशय का लास्ट पार्ट होता है, हुँ? गर्भाशय का लास्ट एंड जो होता है, गर्भाशय का क्या हुआ? लास्ट एंड, ठीक है। लास्ट एंड जो क्या होता है? नलिका आकार होता है। क्या होता है? नलिका बनकर क्या करता है, नलिकाकार होकर कर्विक्स बनाता है, कर्विक्स बनाता है। इसका मतलब ये कह सकते हैं वो कहाँ ओपन हो रहा है, योनि में ओपन हो रहा है। देखो इस तरीके से होता है ना, है ना, इस तरीके से। हाँ, हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं गर्भाशय ग्रीवा की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो गर्भाशय ग्रीवा का है हमारा ये रहा गर्भाशय ग्रीवा, है ना। ये क्या कर रहा है, आगे चल के कहाँ ओपनिंग हो रही है इसकी, योनि में, है ना, योनि में ओपनिंग हो रही है इसकी, है ना। तो वही हम लिखना चाह रहे हैं कि ये क्या है, ये गर्भाशय का लास्ट एंड है, लास्ट पार्ट की तरफ हम आ रहे हैं अब, है ना। हमने अंडाशय से शुरू करा था, अंडवाहिनी आया, गर्भाशय आ गया, अब कहाँ आ रहे हैं हम, नीचे की तरफ आते जा रहे हैं, ठीक है। तो कर्विक्स बनाता है, यानी कि ये क्या कर रहा है, योनि में खुलता है ये, ठीक है, खुलता है, जो क्या है, लास्ट पार्ट है, ठीक है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, ठीक है। तो ये हमारा आ गया गर्भाशय ग्रीवा, ठीक। अब जो होता है, हमने क्या बात करी, देखो अभी अगर पिछली शीट पे जाए कि जो ये जो गर्भाशय होता है, हम्म, इसके अंदर तीन मेम्ब्रेन होती है, हमने बात करी थी अभी, है ना। सबसे बाहर की क्या है, सबसे बाहर की परिगर्भाशय, है ना, परिगर्भाशय। अब ये जो परिगर्भाशय ये जो होती है, ये एपिथेलियम पेरीमेट्रियम होती है, ठीक है। किससे बनी होती है, एपिथेलियम से बनी हुई होती है, ठीक। अब क्या होता है कि एक और होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, मध्य मोटा, यानी कि गर्भाशय पेशी स्तर मध्य स्तर होती है, ठीक है। ये क्या होती है, मसल्स, यानी कि पेशियां, ठीक है, पेशियों से बनी हुई होती है, ठीक। सबसे अंदर की जो लेयर होती है, जिसके बारे में हमने कहा था ऐसे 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 जो घुचड़ मुचड़ घुचड़ मुचड़ करके बनी हुई होती है ना, वो जो लेयर होती है वो आंतरिक होती है, सबसे अंदर वाली अंतः स्तर होती है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, ये लहरों जैसी संरचना होती है, है ना। इसको क्या बोलते हैं हम, एंडोमेट्रियम बोलते हैं, एंडोमेट्रियम बोलते हैं। और इसमें क्या पाए जाते हैं, ब्लड वेसल्स पाए जाते हैं, ठीक है, ब्लड वेसल्स बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है इसके बारे में कि जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल आता है तो जो यही वाली लेयर होती है ना, वो टूट जाती है, ठीक। यही वाली लेयर टूट जाती है जो कि ब्लड की फॉर्म में वेजाइना से बाहर निकल जाती है, यही वाली लेयर होती है, बहुत सारी ब्लड वेसल से मिलके बनी हुई होती है, जो जब मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है ये ब्रेक डाउन हो जाते हैं, ये टूट जाती है, ब्रेक हो जाती है और वजाइना के थ्रू ब्लड के फॉर्म में बाहर आ जाती है बॉडी से, ठीक है। और वहीं अगर वो जो भी कोई फीमेल वो कंसीव कर लेगी तो ये क्या हो जाएगी, थिक हो जाती है, ताकि जो अंदर एम्ब्रियो बनेगा उसको अच्छे से क्या मिल सके, बेस मिल सके, ठीक है। ओके चलो ये ये हो गया। इसके बाद क्या आता है अब, ओके बाह्य जनेन्द्रिय, ठीक है। अगर हम बाह्य जनेन्द्रियों की बात करते हैं आ, तो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, अच्छा ठीक है, बाह्य जननेंद्रियों में यहां लिखते हैं, सबसे पहले हमारे पास आ गया जघन, जघन शैल, ठीक है। दूसरा क्या आया हमारे पास, वृहद भगोष्ठ, ठीक है। तीसरा क्या आएगा बताओ, तीसरा क्या आएगा, लघु भगोष्ठ, हम्म यही आएगा। फोर्थ क्या है हमारे पास, योनिच्छद, ठीक है। और पांचवा क्या है, भग शेफ, ठीक। उफ, ये क्या हमारे बाह्य जनेन्द्रिय है, मतलब जो शरीर से बाहर की तरफ जो होती है, जो हेल्प करती है जनन में, ये वो चीजें हैं, ठीक। अब चलो देख लेते हैं कि एक्चुअली में इनको बोलते क्या है। तो भाई जो जगन शैल है इसको क्या बोलेंगे अपन, मास यूबिस, ठीक है, मास यूबिस बोलेंगे, ठीक। वृहद को क्या बोलेंगे बच्चा हम, इसको बोलेंगे लेबिया मेजोरा, लेबिया मेजोरा, ठीक है। अब लघु को क्या बोलेंगे हम, लेबिया माइनोरा। देखो मेजोरा मतलब मेजोरिटी, लेबोर और ये माइन माइनोरा मतलब माइनर, कम। हम्म योनिच्छद क्या होता है, हाइमेन, ठीक है। और ये लास्ट में क्या बचा, क्लाइटोरिस, ठीक है, तो ये सब क्या है, ये बाह्य जनेन्द्रिय, ठीक है, जो एक्सटर्नल, जो एक्सटर्नल है फीमेल बॉडी के बाहर, ठीक है, ये वो चीजें हैं। हम्म, चलो अब हम एक डायग्राम की हेल्प से इसको समझते हैं कि एक्चुअली में ये क्या है। इस तरीके से एक, आ, रुको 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 अभी, हाँ रुको अभी, कौन कहता है ऐसे बताओ? ठीक है, इस तरीके से होता है ये। हाँ, फिर क्या होता है, हम्म, इस तरीके से एक लेयर होती है, ठीक है, सबसे बाहर की तरफ, जहां क्या होते हैं, हेयर्स होते हैं, मोटी सी लेयर, लेयर होती है, यहाँ क्या होते हैं, हेयर्स होते हैं, है ना, इस तरीके से। इसको क्या बोलेंगे अपन, हाँ, इसी को बोलेंगे हम नंबर वन। क्या है नंबर वन? जघन शैल, ठीक है, जघन शैल, ठीक है। यहाँ क्या होते हैं, हेयर्स मिलते हैं हमको बहुत सारे, ठीक है, इसमें क्या मिल रहे हैं हमको, हेयर्स मिल रहे हैं, करेक्ट। चलो अब दूसरा कलर उठाते हैं। इसी के नीचे क्या होती है, आ, इसी के नीचे एक और इस तरीके से लेयर होती है, ठीक है, जहां क्या होते हैं, उसमें भी हेयर्स होते हैं, ये ऐसे हेयर्स होते हैं, पर इससे कम होते हैं, ठीक है, इससे कम होते हैं। इसको क्या बोलते हैं अपन, वृहद, वृहद भगोष्ठ, भगोष्ठ यानी कि लेबिया मेजोरा, ठीक है। यहाँ पे हेयर्स होते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, यहाँ पे हेयर्स होते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी हेयर्स मिलते हैं। ओके, हम्म, ये जो जघन शैल होती है ना, इसी के अंदर क्या होती है, जघन शैल के अंदर ये जो लोबिया मेजोरा होती है, ठीक है, यानी कि वृहद भगोष्ठ, ठीक है, किसके अंदर पाई जाती है, जघन शैल के अंदर, इसके अंदर पाई जाती है, ठीक है। और इसमें भी क्या होता है, हेयर्स मिलते हैं अपने को, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद हमारी आती है ओके, आ, इस तरीके से एक और स्ट्रक्चर आता है, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है, जिसमें क्या होता है, थोड़े कम हेयर्स पाए जाते हैं और ये बहुत क्या होता है, सॉफ्ट होता है, ठीक है, ये सॉफ्ट होता है, सॉरी इसमें हेयर्स नहीं होते हैं, ठीक है, इसमें हेयर्स नहीं होते हैं और ये क्या, ये हिस्सा कैसा होता है, सॉफ्ट होता है, इस तरीके से हो, हम्म, इस तरीके से ये ऐसा होता है और यहाँ पे क्या होता है, कोई हेयर्स नहीं होते और ये सॉफ्ट एरिया होता है। हम्म, ये क्या हो गया अपना लेबिया मेजोरा, माइनोरा, माइनोरा, ठीक है, ये क्या हुआ अपना सॉफ्ट होता है, ठीक, और नो हेयर्स, ठीक है, ये हो गया अपना तीसरा पार्ट। पहला कौन सा था, जघन, दूसरा लेबिया मेजोरा और तीसरा लेबिया माइनोरा, ठीक है, तीन पार्ट हमने कवर कर लिए, वन, टू और थ्री। अब चौथा क्या आता है, योनिच्छद, ठीक है, अगर हम योनिच्छद की बात करते हैं तो आ, ओके, अगर हम योनिच्छद की बात करते हैं, चलो देखते हैं, ठीक है, चलो फिर आ, ये दो तो हमने कवर कर लिया। हाँ, इसके बाद क्या होता है कि हमें मालूम है कि जो एक फीमेल बॉडी होती है उसमें इस तरीके से दो होल्स होते हैं, ठीक है, एक होल यहाँ होता है, एक होल यहाँ होता है। तो ये दो होल्स होते हैं ना, इसके बारे में क्या बात करी कि भाई ये वाला जो होल है ये क्या होता है, मूत्र मार्ग होता है, ठीक है, जहां से यूरिन पास होता है, ठीक। और जो ये वाला पार्ट होता है वो क्या होता है, ये होता है योनि यानी कि वजाइना, ठीक है, ये हो गया वजाइना, ठीक है। अब जैसे कि हमने क्या बोला था कि मेल्स में क्या होता है, यूरिन पास करने के लिए और जो स्पर्म को एजुकुलेट करते हैं मतलब बाहर निकालते हैं, उसके लिए सिर्फ एक ही रास्ता होता है। लेकिन फीमेल्स में क्या होता है कि यहाँ से क्या होता है, यूरिन पास होता है और यहाँ से क्या होता है, जो स्पर्म्स एक फीमेल की बॉडी में जाते हैं वो यहाँ से जाते हैं, और जो मेंस्ट्रुअल साइकिल से ब्लीडिंग, मेंस्ट्रुअल साइकिल में जो ब्लीडिंग होती है वो यहीं से आती है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो ये कि यहाँ पर, यहाँ पर एक पतली सी लेयर पाई जाती है, पतली सी लेयर, ठीक है, वो लेयर क्या कहलाती है, हाइमन कहलाती है, ठीक। वो लेयर क्या कहलाती है, हाइमन कहलाती है लेयर। अब क्या होता है कि ये जो हाइमन लेयर होती है ना, बेसिकली ये क्या होती है कि आज के टाइम पे जो गर्ल्स होती हैं इतने स्पोर्ट्स खेलते हैं, साइकिल चलाते हैं, घूमते फिरते हैं, ठीक है, तो ये लेयर क्या होती है, ये उस टाइम टूट जाती है, ये इतनी नाजुक होती है, ठीक है। और कभी कभी क्या होती है, ये इन चीजों से नहीं टूटती है, ये ये क्या होता है जब हम अपना पहला रिलेशन बनाते हैं, ठीक है, फिजिकल कांटेक्ट में आते हैं हम, तो कभी कभी ये तब टूटती है। और इन केस कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब फिजिकल रिलेशन बन जाता है ना, उसके बाद भी ये हाइमन लेयर नहीं टूटती है, बहुत कम होता है लेकिन ऐसे, ठीक है। तो आज की जनरेशन क्या है, बहुत भागदौड़ वाली जनरेशन है, ठीक है। तो ये एक मिथ है कि ठीक है कि जिस लड़की में ये हाइमन लेयर नहीं है वो क्या है, वर्जिन नहीं है, या वो कैरेक्टरलेस है, ठीक है, या इसने पहले फिजिकल रिलेशनशिप बनाया होगा किसी दूसरे लड़के के साथ, ठीक। ये सब एक मिथ है, ये सब एक फालतू की बकवास है। इसी बकवास से आप सभी को बचाने के लिए, चीज समझाने के लिए ये हमको पढ़ाया जाता है कि नहीं, ये जो सोच है हमारी ये बहुत गलत है, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक। तो किस, या तो भागदौड़ वाली जिंदगी में साइकिलिंग से, रेसिंग करने से, इन सब चीजों से हाइमन लेयर ये टूटती है, या फिर जब हम फिजिकल रिलेशन बनाते हैं पहली बार किसी के साथ, तब ये लेयर टूटती है, ठीक है। ओके, चलो इसके बाद जो एक और चीज आती है, ठीक है, इसके बाद यहां पर एक पोर्शन होता है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, क्लाइटोरिस बोलते हैं जिसको हम, ठीक है। ये क्या कहलाएगा, क्लाइटोरिस, ठीक है, जो हमारा कौन सा है, पांचवा पार्ट है, ठीक है, जो हमारा पांचवा पार्ट है, ये हमारा कौन सा था, चौथा पार्ट था, ठीक है। तो ये सारा क्या था, ये फीमेल बॉडी का पूरा रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। अब मुझे लगता है कि आज की क्लास के बाद ना आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, हाँ, इसलिए किसी को जज करने से पहले एक बार सोचना कि हमने क्लास में क्या पढ़ा था, ठीक है, किसी को जज नहीं करते, गलत बात होती है। हम्म, चलो बच्चा पार्टी, आज की क्लास बस इतनी ही। आप भी सोच रहे हो कि मैम ने कितना पका दिया आज, हाँ। चलो फिर आज हमने क्या पढ़ा, हमने इंट्रोडक्शन देखा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, हमने उसके पार्ट्स देखे, उसके पार्ट्स, उसका स्ट्रक्चर देखा और किसका क्या फंक्शन था वो देखा, है ना। आगे क्या बात करते हैं हम, चलो अब देखते हैं स्तन ग्रंथि की संरचना, ठीक है। अब स्तन ग्रंथि को समझने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, हमको सबसे पहले उसकी संरचना को देखना पड़ेगा कि भाई एक्चुअली में इसका स्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है ना। हम्म, तो अच्छा ठीक है, चलो पहले हम स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है। तो स्ट्रक्चर बनाते हैं सबसे पहले कि ठीक है ऐसे करके ठीक है, ये क्या हो गया, ये स्तन की बाहरी संरचना है ये, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये जो स्तन होता है, फीमेल की जो ब्रेस्ट होती है, इसमें क्या होती है, कौन सा कलर उठाएं, इसमें ग्रंथिल उतक भरे हुए होते हैं, ठीक है, जो वसा से बने हुए होते हैं ग्रंथिल उतक, ठीक है। तो ये क्या हो गए, ग्रंथिल उतक हो गए भाई, लो दोनों तरफ, ठीक है। ये थोड़ा रफली सा डायग्राम है, ठीक है, लेकिन आपको समझाने के लिए समझ में आ जाएगा आपको। ओके, ये क्या है, अपना नाम भी साथ साथ लिखते जाते हैं इसमें। ये है भाई ग्रंथिल उतक, ठीक है, ग्रंथिल उतक। ये क्या होता है, वसामयी होते हैं, इसके अंदर वसा होती है, ठीक है, ओके। अब ये जो ग्रंथिल उतक होते हैं ना, इसके बाद क्या होता है, इसके बाद ये जो ग्रंथिल उतक है ये क्या करते हैं, एस्ट्रोजन हार्मोन का सिक्रीशन करते हैं, ठीक है। ये सब मैं आपको बाद में बताऊंगी, जिससे हेल्प, जिसकी हेल्प से क्या होता है, जो अपना एडिपोज टिश्यू होता है उसका निर्माण ज्यादा होता है, ठीक है, एस्ट्रोजन हार्मोन की वजह से। अब ये जो ऊतक होते हैं इसके, इनमें क्या होता है, कुछ स्तन पालियां मौजूद होती हैं। यहाँ पर देखो इस तरीके से स्तन पालियां मौजूद होती हैं, ठीक है। ये क्या हो गई, अपनी स्तन पालियां हो गई, ठीक है। चलो इसका नाम लिख देते हैं हम। ये क्या हो गई है, ये हो गई अपनी स्तन पालियां, ठीक है, स्तन पालियां, ठीक है। इसमें क्या हो गई है, स्तन पालियां हो गई है। ओके, अब ये जो स्तन पालियां होती हैं, हम्म, ये जो स्तन पालियां हैं इनमें क्या है, कोई दूसरा कलर उठाए, ओके। ये जो स्तन पालियां होती हैं इसमें छोटी छोटी सी ना कूपिकाएं मौजूद होती हैं, ठीक है। तो कूपिकाएं कैसी होती है, देखो ऐसे करके होती है, छोटी छोटी कूपिकाएं मौजूद है, सब में होती है, ठीक है। इस तरीके से ये क्या है, कूपिकाएं सब में होती है, ठीक है। आपको समझाने के लिए बना रही हूँ सिर्फ, बाकी के तीन छोड़ दिए मैंने, ठीक है। इस तरीके से कूपिकाएं होती है। चलो इनका नाम लिख देते हैं, किससे, येलो से, ठीक है। तो स्तन कूपिकाएं जो होती हैं इनको क्या बोलते हैं, स्तन कूपिकाएं को ये क्या है, कूपिकाएं, कूपिकाएं, ठीक है, यानी कि एल्वियोलाई, ठीक।
एल्वियोली या एल्वियोलाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और जो स्तन पालियां होती हैं इसको क्या बोलते हैं, मेमोरी, मेमोरी लोब्यूल्स, ठीक है, ओके। तो तीन चीजें हमारे पास हो गई कि भाई ये स्थल ग्रंथिल ऊतक होते हैं जो वसामयी होते हैं, मतलब कि इसमें वसा बहुत सारी मात्रा में होता है, ठीक है। उसके बाद क्या होती है भाई, इस तरीके से स्तन पालियां मौजूद होती हैं, ठीक है। अब इन स्तन स्तन पालियों के अंदर क्या होता है, इसके अंदर ये कुपिकाएं मौजूद होती है जिनको क्या बोलते हैं हम, एल्वियोलाई बोलते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, ये जो एल्वियोलाई होती हैं, ठीक है, इन पालियों में छोटी छोटी कुपिकाएं मौजूद होती हैं। ये जो कुपिकाएं हैं, ठीक है, ये गुच्छेनुमा स्ट्रक्चर होता है। देखो गुच्छा जैसा दिख रहा है ना, ये क्या है, गुच्छेनुमा, गुच्छेनुमा संरचना, ये स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अब इन कुपिकाओं के अंदर क्या होता है, ये जो कुपिकाएं होती हैं गुच्छेनुमा होती हैं और इनके अंदर क्या होती है ना, गुहाएं होती हैं, ठीक है। इनके अंदर क्या होती है, गुहाएं होती हैं, ठीक। और इनमें क्या होता है, गुहाओं में जो दुग्ध होता है, जो मिल्क होता है, जो दूध होता है, वो इकट्ठा होता है। तो देखिए, ठीक है, चलो हम इसके अंदर व्हाइट कलर कर देते हैं। हम्म, इसके अंदर क्या है, मिल्क है, ये व्हाइट कलर का क्या है, मिल्क, ठीक है ना। इस तरीके से इनमें क्या हो गया, मिल्क इकट्ठा होता है। अगर आप, मतलब मैंने बोला था ना कि नेचर इतनी खूबसूरत है ना, खूबसूरती से इसने एक मेल और फीमेल बॉडी को बनाया ना बच्चे की, अगर आप अच्छे से समझोगे ना तो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मजा आता है इसको समझने में, ठीक है। आप सोचो कि मतलब जो मिल्क होता है, इन छोटी छोटी सी जो गुहाएं होती है, मतलब ये जो कुपिकाएं हैं, एल्वियोलाई, ये क्या होती है, अंदर से खाली होती हैं, ठीक है, तभी इनको गुहाएं बोला है, खाली होती है। और ये जो गुच्छा जो खाली खाली होता है गुच्छा, इसके अंदर मिल्क होता है, सोचो, है ना, ये क्या है, मिल्क है, ठीक है। तो इनको क्या बोलेंगे अपन, हाँ, अब इसके अंदर क्या होता है, ये मिल्क होता है। तो अब क्या आता है इसके बाद, इनको हम क्या बोलते हैं, ये नलियां होती हैं, ठीक है, ये नलिया रूपी स्ट्रक्चर होता है यहाँ पे एक। अच्छा, दूसरे कलर से बनाना था, कौन सा कलर उठाना था, ग्रीन उठाया था ना हमने, ठीक है। इनके अंदर क्या होता है, दूध इकट्ठा होता है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि ये जो होती है ना, देखो ये इस तरीके से आ, एक यहाँ से इस तरीके से ये देखो स्ट्रक्चर ऐसे निकल निकल के आता है, ये एक हो गया, ठीक, यहाँ से दो हो गया, ये सब निकल रही है और इस तरीके से जुड़ रही हैं, ये दूसरा हो गया, ठीक। यहाँ से क्या हो रहा है, एक दो तीन चार पाँच छह, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से स्ट्रक्चर निकल निकल के आते हैं, ठीक है।
ये इस तरीके से देखो, ये क्या है, नलिकाएं हैं। ये ये क्या है, नलिकाएं हैं कि ये जो यहाँ गुच्छेनुमा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर मिल्क है, ये क्या कर रहा है, इन नलिकाओं से बाहर आता है, ठीक है। ये क्या करते हैं, नलिकाओं से बाहर आता है, ठीक है। और इनको क्या बोलते हैं, स्तन नलिका बोलते हैं। क्या बोलेंगे इनको, स्तन नलिका, ठीक है। स्तन नलिका यानी कि मेमोरी ट्यूब्यूल्स, मेमोरी ट्यूब्यूल्स, ठीक है। इसको बोला हमने मेमोरी ट्यूब्यूल्स। ओके, इसके बाद क्या होता है, हाँ, इसके बाद ये आगे चल के क्या करती है ना, एक समूह का निर्माण कर देती है, ठीक है। ये क्या कर रही है, ये समूह का निर्माण कर रही है, ठीक है। ये क्या है, समूह है। यहाँ से एक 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 देखो इस तरह के, एक दो तीन चार पांच छह, ये छह के मिलके क्या कर रही है, समूह बना रही है, ठीक है। ये समूह बना रही है, तो इस समूह को क्या बोलेंगे अपन, स्तन वाहिनी, ठीक है। इसको बोलेंगे हम स्तन वाहिनी, ठीक है, यानी कि मेमोरी डक्ट, ठीक है, मेमोरी डक्ट, ठीक है। अब ये जो है आगे चलकर ये क्या करेंगी, ये गुच्छा रूपी जो है बना लेंगी, ठीक है। आगे चलकर क्या करेंगी, गुच्छा रूपी स्ट्रक्चर बना लेती हैं, हम्म, गुच्छा रूपी स्ट्रक्चर बना लेंगी, मतलब ये आगे चल के इस तरीके से यहाँ से जुड़ जाएंगी, ठीक है। ये इस तरीके से आगे चल के गुच्छा रूपी स्ट्रक्चर, गुच्छा रूपी संरचना बना लेती हैं, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं अपन, स्तन तुम्बिका। हम्म, इसको क्या बोलेंगे, स्तन तुम्बिका, स्तन तुम्बिका, ठीक है। स्तन तुम्बिका मतलब मेमोरी एम्पुला, मेमोरी एम्पुला, ठीक है। ये क्या करता है, ये आगे की साइड निपल्स की ओर ओपन होता है, ठीक है। अब ये जो है ये क्या करेगा, ये आगे की साइड क्या करेगा, निपल्स की ओर ओपन होगा, ठीक है। ये क्या कर रहा है, आगे यहाँ निपल्स की ओर ओपन हो रहा है इस तरीके से। इसको थोड़ा आगे और बढ़ा देते हैं, स्ट्रक्चर ज्यादा बड़ा हो गया ना ये, इस तरीके से ये सब आगे चल के ये ऐसे, ठीक है, ओके।
ठीक, ये क्या होगा, ये होता है जहां पर इसको क्या बोलते हैं, दुग्ध वाहिनी, ठीक है, दुग्ध वाहिनी, जिससे क्या होता है, कौन सा कलर है, ठीक है, दुग्ध वाहिनी, ठीक है, मतलब लैक्टिफेरस डक्ट, ठीक है। तो सारी चीजें ये हो गई। देखो ये क्या है, ये एक स्ट्रक्चर है किसका, स्तन ग्रंथि का स्ट्रक्चर ऐसे होता है, है ना, कितना खूबसूरत देखो। हाँ पता है जब आप बनाओगे ना अपने आप से, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा कि हाँ मैंने कितना अच्छा बनाया है, आपको खुद को अच्छा लगेगा, तब आप भी बोलोगे मैम मैंने भी एक सुंदर सा डायग्राम बनाया, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, ये हमारी मेमोरी ग्लैंड की स्ट्रक्चर है, ठीक है, ओके। चलो एक बार फिर से देख लेते हैं कि ये चीजें क्या है, दूसरा कलर उठाते हैं। चलो सबसे पहले क्या था कि भाई ये बाहरी स्ट्रक्चर था इस तरीके से, व्हाइट कलर की जो है लेयर है, इसके अंदर क्या है, ग्रंथिल ऊतक है इसके अंदर, ठीक है, एडिपोज टिश्यू, ठीक है, ये क्या होता है, एडिपोज टिश्यू होता है इसके, इसमें। <clears throat> अब यहाँ क्या होता है, जब हम किशोर अवस्था में आते हैं ना, एडोलसेंस में आते हैं, तो क्या होता है कि भाई एस्ट्रोजन नाम का हार्मोन होता है, ठीक है, एस्ट्रोजन नाम का जो हार्मोन होता है वो क्या करता है बेटा, वो यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं, जब हार्मोन सीक्रेट होता है ना, तो उसकी हेल्प से क्या होता है एस्ट्रोजन की, कि जो एडिपोज टिश्यू होता है, यहाँ लिख देती हूँ एडिपोज टिश्यू, एडिपोज टिश्यू याद रखना, हाँ, एडिपोज टिश्यूज का क्या होता है, निर्माण ज्यादा करने लग जाता है, ज्यादा बनने लग जाते हैं एडिपोज टिश्यू, किसकी हेल्प से, एस्ट्रोजन की हेल्प से, ठीक है। अब ये जो एडिपोज टिश्यू जो है जब ज्यादा बनेंगे तो क्या होगा, ब्रेस्ट इनहेंसमेंट, इनहेंसमेंट होगा, मतलब जो ब्रेस्ट का साइज बड़ा होता है, स्तन जो बड़े होते हैं वो इसीलिए होते हैं क्योंकि उनमें क्या होता है, एडिपोज टिश्यू ज्यादा बनने लग जाते हैं, करेक्ट, बिल्कुल ठीक है। चलो उसके बाद क्या होता है, ये जो ग्रंथिल ऊतक होते हैं, इसके बाद यहाँ पर आती है स्तन पालियां, ठीक है, स्तन पाली को क्या बोलते हैं, मेमोरी मेमोरी लोब्यूल्स बोलते हैं, ठीक है, ओके। अब ये जो पालियां होती हैं इसके अंदर क्या होती है, कूपिकाएं मौजूद होती हैं, इन कूपिकाओं को हम क्या बोलते हैं, एल्वियोलाई बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो कूपिका पालियां होती है इसमें क्या होती है, छोटी छोटी सी कूपिकाएं जो मौजूद होती हैं, इसको हम एल्वियोलाई बोलते हैं। ये बहुत सारी होती हैं और एक गुच्छे नुमा स्ट्रक्चर में मौजूद होती हैं, जो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लिख दिया है, ठीक है। अब क्या होती है, इसके अंदर गुहाएं मौजूद होती है, मतलब ये अंदर से खाली होता है, जिसके अंदर क्या होता है, दूध भरा हुआ होता है, ठीक है, उसके अंदर दूध भरा हुआ होता है। अब क्या होता है कि ये जो कूपिकाएं होती हैं, ठीक है, ये जो कूपिकाएं हैं, ये अगर मैं इस एक की बात करती हूँ तो ये जो कुपिकाएं होती है ना, ये क्या होता है, ये नलियों से जुड़ी हुई होती है। नलियां कौन सी है, जैसे मैंने बताया था ना, ये हरी रंग की एक, ये एक दो तीन चार, ये क्या है, नलियों से, नलियों रूपी जो संरचना होती है वो यहाँ से निकलती है, हर एक कुपिका से निकलती है, ठीक है। फिर क्या होता है, इसको हम क्या कहते हैं, ये जो नलियां निकली हैं इनको क्या बोला है हमने, स्तन नल, स्तन नलिका बोला है इसको हमने, स्तन नलिका कहते हैं, ठीक है, यानी कि मेमोरी ट्यूब्यूल बोला है इसको हमने, ठीक है, ओके। अब क्या होता है, ये आगे चल के क्या कर रही है, ये आगे चल के यहाँ पे समूह का निर्माण कर रही है, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला है, स्तन वाहिनी बोला है, ठीक है, समूह का निर्माण कर रही है जिसको हमने स्तन वाहिनी बोला है। या अकेली है तो नलिका है, समूह है तो वाहिनी बोला है, ठीक है। अब ये स्तन वाहिनी का निर्माण कर रही है, ठीक है, जो आगे चल के क्या है, गुच्छेनुमा स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाया है, देखो गुच्छेनुमा स्ट्रक्चर बनाया जिसको हमने स्तन तुम्बिका कहा है, यानी कि मेमोरी एम्पुला बोला है, ठीक है। अब ये जो मेमोरी एम्पुला है वो क्या है, दुग्ध वाहिनी से जुड़ा हुआ होता है, और ये दुग्ध वाहिनी है ये क्या है, जहां से एक बच्चे को दूध मिलता है, यहीं से दूध बाहर आता है एक स्त्री के शरीर से, ठीक है। तो सब अच्छा, एक और चीज है कि जो मादा में जो मिल्क होता है, ठीक है, अगर हम लिखें इसको तो वो क्या होता है, किसकी हेल्प से होता है, प्रोलैक्टिन हार्मोन की, प्रोलैक्टिन हार्मोन, क्या, मिल्क, ठीक है। अब कलर चेंज करके लिखती हूँ, ध्यान से देखना, ये चीज इंपॉर्टेंट है। जो मिल्क फॉर्मेशन होता है वो प्रोलैक्टिन हार्मोन की मदद से होता है, लेकिन जो निकलने का कार्य है, ठीक है, बाहर, मतलब जो दुग्ध है उसका बाहर निकलने का जो कार्य है, निकलने या निकलने के लिए, निकलने के लिए कौन जिम्मेदार है, हम्म इसको बाहर निकालने के लिए कौन जिम्मेदार है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ठीक है। मतलब कि जो मिल्क फॉर्मेशन हो रहा है किसकी वजह से हो रहा है, वो प्रोलैक्टिन हार्मोन की वजह से हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये जो यहां से निप्पल से बाहर आ रहा है मिल्क, वो किसकी हेल्प से आ रहा है, किसकी वजह से आ रहा है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से आ रहा है। तो बच्चा ये क्या था, ये आ, सब कुछ था हमारी क्या, एक स्तन ग्रंथि की संरचना थी, ठीक है। यहां तक सभी को क्लियर? चलो इसको थोड़ा सा रिटर्न में समझते हैं कि एक्चुअली में क्या पढ़ा हमने अभी, ठीक है।
ये देखो आपकी एनसीईआरटी में इस तरीके से स्ट्रक्चर दिया हुआ है जिसे आप बहुत आसानी से देख सकते हो, है ना। हम्म, कि देखो स्तन पाली है, इसमें वसा है, स्तन कूपिका है, स्तन नलिका जिसको हमने एम्पुला बोला था, तुम्बिका, दुग्ध वाहिनी, ठीक है, निपल है, एरियोला है, ठीक है, ये सारी चीजें। चलो अच्छा, यहाँ देखो, कार्यशील स्तन ग्रंथि सभी मादा स्तनधारियों की का अभिलक्षण है। मतलब जो भी मादा होगी, चाहे वो एक पशु है या मनुष्य है, जो भी मादा होगी उसमें क्या होगी, स्तन ग्रंथियां मौजूद होंगी, लेकिन कार्यशील, जो कार्यशील अवस्था होती है उसमें, ठीक है। स्तन ग्रंथियां यानी कि स्तन युग्मक युग्म संरचना है, ठीक है, जिनमें ग्रंथिल ऊतक और विभिन्न मात्रा में वसा होता है, ठीक है, ग्रंथिल ऊतक होते हैं और उसमें क्या होता है, वसा होता है, ठीक। हर एक स्तन का ग्रंथिल ऊतक 15 से 20 स्तन पालियों, ठीक है, में बटा हुआ होता है, ठीक है, 15 से 20 होती है। क्या होती है, देखो ये जो समझ, ये कितनी होती है, 15 से 20 होती है, 1 2 3 4 5 6 7 8, मैंने 8 बनाई है। ये क्या होती है, 15 से 20 होती है नंबर में, ठीक है, ठीक है। इसमें को, इसमें कोशिकाओं वेफ गुच्छ होते हैं जिन्हें कूपिका कहते हैं। मतलब जो मैंने क्या बताया था, कोशिकाओं में क्या होती है, गुच्छे की संरचना में कूपिका मौजूद होती है। हम्म, कूपिकाओं की कोशिकाओं से दुग्ध स्रावित होता है। बताया था ना कि भाई ये कूपिका है, इसके अंदर क्या मौजूद था, इसके अंदर ये व्हाइट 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 क्या है, ये मिल्क है, ठीक है, जो कूपिकाओं की गुहाओं में एकत्र होता है। कूपिकाएं क्या होती है, ये गुहा होती है इसके अंदर, यानी कि ये खाली होती है अंदर, जिसमें क्या होता है, मिल्क होता है, है ना। चलो आगे बढ़े। कूपिकाएं स्तन नलिकाओं में खुलती है, हमने यही बात करी थी कि कहाँ खुल रही है वो, स्तन नलिकाओं में खुल रही है। एक पाली की नलिकाएं मिलकर स्तन वाहिनी बनाती हैं, ठीक है, ये भी हमने अभी बात करी थी। कई स्तन वाहिनियां मिलकर एक स्तन तुम्बिका बनाती है, ये भी हमने देखा था, स्तन तुम्बिका जो दुग्ध वाहिनी से जुड़ी होती है, जिसको हमने लैक्टिफेरस कहा था, ठीक है, जिससे कि दुग्ध स्तन से बाहर निकलता है, ठीक है। यही सब चीजें हमने पढ़ी थी बच्चा पार्टी, सबको यहाँ तक ऑल क्लियर, सारा कंसेप्ट क्लियर यहाँ तक कि भाई मेमोरी ग्लैंड के बारे में क्या पढ़ा हमने, जो हमने वहां डायग्राम बनाया हमने वो यहाँ पर पढ़ा, राइट। अब मेरे ख्याल से इसको पढ़ने के बाद आपको समझ में आया होगा कि मैंने डायग्राम बना के क्यों दिखाया था। हम्म, ओके बच्चा पार्टी, इसके बाद क्या है, अच्छा ठीक है, इसके बाद अगर हम देखें तो भाई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं, मतलब लैंगिक जनन की, किसमें, अगर हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है, किसमें बात कर रहे हैं? ह्यूमंस में, ठीक है। तो वो प्रोसेस कहाँ से स्टार्ट होता है? हाँ, कहाँ से स्टार्ट होता है वो प्रोसेस बताइए? वो प्रोसेस स्टार्ट होता है निषेचन पूर्व घटनाओं से, संरचनाओं से, राइट। हमने जो कि अपनी पिछली क्लासेस में पढ़ा था, हम्म, हमने पढ़ा था ना, किसमें पढ़ा था? पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन में पढ़ा था हमने। क्या? निषेचन पूर्व, निषेचन, द्विनिषेचन और निषेचन पश्च। याद आ गया? नहीं आया तो पिछली क्लासेस में जाके देखना कि वहां पे क्या देखा था हमने, ठीक है। तो ये संरचनाएं क्या होती है, हमारे ह्यूमंस में भी होती हैं, हम इंसानों में भी होती हैं, यही सब संरचनाएं और अवस्थाएं, ठीक है। जहां पर हमने क्या देखा था, जहां पर हमने देखा था कि भाई युग्मक जनन होता है, जहां पर युग्मक जनन, ठीक है, युग्मक जनन। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई युग्मक जनन यहाँ पर, वहां से यहाँ पर, यहाँ से वहां, क्या सीन चल रहा है ये? युग्मक तो हर जगह बनेंगे, चाहे वो पादप हो, पशु हो या हम हो, भाई तभी तो निषेचन होगा। हाँ, तो चलो ठीक है, थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले युग्मकों के बारे में जान लेते हैं कि एक्चुअली में ये सब चीजें हैं क्या। ओके चलिए ठीक है, अब हम क्या बात करते हैं, चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जहां पर हम देखते हैं युग्मक जनन, ठीक है, यानी कि गैमेटोजेनेसिस। युग्मक प्लस जनन मतलब युग्मक का बनना, युग्मक का जनन, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं इसको कि यहाँ पर ये क्या प्रोसेस है भाई, ये प्रोसेस है युग्मक में, क्या प्रोसेस है ये? युग्मक में, युग्मक क्या होता है अपना? गैमीट। हम्म, देखो यहाँ लिखा है ना गैमीट, है ना। तो युग्मक में क्या हुआ है? निर्माण की क्रिया, निर्माण की क्रिया, ठीक है, उसके बनने का जो प्रोसेस है वो क्या कहलाता है अपना? युग्मक जनन कहलाता है, ठीक है। ओके, तो नर, हम जानते हैं कि जो एक नर होता है एक मादा होती है, ठीक है, कि भाई साहब ये एक नर है यानी कि मेल, ठीक है, ये मादा है, ठीक है, यानी कि फीमेल है ये, ठीक है। अब हम ये भी जानते हैं कि नर में क्या होता है, नर युग्मक होता है। नर में क्या हुआ? नर युग्मक, ठीक है। और मादा में क्या हुआ? मादा युग्मक, मादा युग्मक, ठीक है। अब जो नर युग्मक होता है उसको क्या कहते हैं हम? शुक्राणु कहते हैं इसको, ठीक, शुक्राणु यानी कि क्या हुआ? स्पर्म्स।
ठीक है, क्या क्या शुक्राणु क्या हुआ? स्पर्म्स हुआ, ठीक है। और जो मादा युग्मक होता है वो क्या होता है? अंडाणु होता है वो, ठीक है, यानी कि ओवम होता है। अब जो शुक्राणु के निर्माण की क्रिया होती है, ठीक है, जो शुक्राणु के निर्माण की क्रिया होगी उसे हम क्या कहेंगे? शुक्रजनन, ठीक है, क्या कहेंगे उसको? शुक्रजनन कहेंगे, ठीक है, यानी कि स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है, क्या कहेंगे? स्पर्मेटोजेनेसिस कहेंगे। अब जो अंडाणु के निर्माण की क्रिया होती है उसको क्या कहते हैं हम? अंडजनन कहते हैं, यानी कि ऊजेनेसिस कहते हैं, ठीक है, अंडजनन, ठीक है, यानी कि ऊजेनेसिस, राइट, ओके। अब ये जो शुक्राणु जो जो शुक्रजनन होता है ये कहाँ होता है? हाँ, कहाँ होता है ये शुक्रजनन? ये हमारे किसमें होता है भाई? वृषण में होता है, यानी कि टेस्टिस में होता है, ठीक है, किसमें हो रहा है? टेस्टिस में हो रहा है, ठीक। अब ये जो अंडजनन है ये कहाँ पर हो रहा है भाई? ये अंडाशय में हो रहा है। हाँ, अंडाशय मतलब ओवेरी, ठीक है ना, यहां तक सबको क्लियर है हम्म कि भैया नर में नर युग्मक है, शुक्राणु है नर युग्मक, और शुक्रजनन से बन रहा है। कहाँ बन रहा है जी? वृषण में बन रहा है, ठीक है। बनने के बाद कहाँ पे? एपिडिडिमस में ये क्या होता है, यानी कि अधि अधिवृषण में ये क्या होता है? स्टोर हो जाते हैं वहां पे, ठीक है। मादा युग्मक क्या है? अंडाणु है, ठीक है। कहाँ इसकी क्रिया को क्या बोलेंगे भाई हम? अंडजनन बोलेंगे। कहाँ होती है ये? अंडाशय में होती है, यानी कि ओवरी में होती है, ठीक। तो अभी तक हमने जो अपने दोनों क्लासेस थी वहां क्या पढ़ा था हमने? हमने वहां बात करी थी प्राथमिक अंगों के बारे में, ठीक है। मतलब जहां पर हमने इनके निर्माण को देखा था कि भाई वृषण में किस प्रकार शुक्राणु बन रहे हैं और अंडाशय में किस तरह अंडाणु बन रहे हैं, ठीक है। तो इसी को चलो हम आगे बढ़ाते हैं और थोड़ा सा जान लेते हैं, किसके बारे में जानते हैं? शुक्रजनन यानी कि स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं, ठीक है। तो शुक्रजनन होता क्या है? हाँ, ये हम यहाँ बात करें कि होता का आ, होता क्या है, कहाँ होता है, कैसे होता है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम जान लेते हैं कि भाई शुक्राणु के जो निर्माण होता है, शुक्राणु का क्या हो रहा है? निर्माण हो रहा है, ठीक है। उसकी जो क्रिया है, मतलब उसका जो प्रोसेस है, वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा जी शुक्रजनन, ठीक है। शुक्राणु के निर्माण की जो क्रिया है वो क्या कहलाएगा?
शुक्र जनन कहलाएगा। करेक्ट, बिल्कुल कंफ्यूजन का ही नहीं रखना है, ठीक है। बहुत देखो, शुक्र जनन, शुक्र मतलब शुक्राणु, जनन मतलब पैदा होना, ठीक है। यानी कि जहां पर क्या हो रहा है, जहां पे स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो रहा है, उसको क्या बोल रहे हैं हम? स्पर्मेटोजेनेसिस बोल रहे हैं, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो यहाँ पे हमने क्या बात करी थी कि भाई नर होता है, यानी कि नर क्या है अपना? मेल, ठीक है, ये हमारा मेल है, ठीक है। अब मेल में क्या होता है, हमको पता है कि वृषण कोश होता है, ठीक है। क्या होता है? वृषण कोश, ठीक है। ओहो, वृषण कोश, वृषण कोश मतलब हम्म वृषण कोश यानी कि स्क्रोटम होता है, ठीक है। ये जो वृषण कोश होता है इसमें क्या होते हैं? वृषण होते हैं, ये हम जानते हैं, है ना। क्या होते हैं इसमें? वृषण। इस तरीके से देखो डायग्राम में देख लो चाहे आप, ये इस तरीके से क्या है, वृषण कोश है ये, है ना। ये क्या हुआ अपना? वृषण कोश हुआ, ठीक है। इस वृषण कोश के अंदर ये क्या है अपना? वृषण हुआ, है ना। और इस वृषण के अंदर क्या होता है, इसके अंदर करीब ढाई सौ कोष्ठ होते हैं। हम्म इस तरीके से ये नलिकाएं होती हैं और इनमें क्या होता है, ढाई सौ कोष्ठ होते हैं, ठीक है। चलो लिख देते हैं, इसमें क्या होते हैं, करीब ढाई सौ कोष्ठ, ठीक है। और इन कोष्ठों को क्या कहते हैं, वृषण पाली बोलते हैं इन्हें, यानी कि वृषण पाली, ओके। इन्हें क्या बोलते हैं, वृषण पाली बोलते हैं। जहां पर क्या होता है, दो से तीन शुक्राणु जनक जनक नलिकाएं होती हैं। जहां क्या होता है, दो से तीन शुक्राणु शुक्राणु जनक कोशिकाएं होती हैं उसके अंदर, कोशिकाएं, ठीक है, कोशिकाएं हो गई, ठीक है। इसका मतलब है कि यहीं पे वो जगह है जहां पर क्या हो रहा है बच्चा, जहां पर शुक्राणु जनन, ठीक है, यहाँ क्या हो रहा है, शुक्राणु जनन हो रहा है, ठीक है। ये क्या होती है अपनी सेमिनी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होता है, ठीक है। क्या हुआ, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ठीक है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ठीक है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, करेक्ट। तो ये हम समझ गए कि भाई शुक्रजनन कहाँ हो रहा है, शुक्राणुजनन कहाँ पर हो रहा है भाई, अपना शुक्राणुजनक कोशिकाओं में हो रहा है, करेक्ट है बिल्कुल यहाँ तक। चलो अब ये जो ये जो अपने शुक्रजनक हैं कोशिकाएं, ठीक है, शुक्रजनक कोशिकाएं इनमें क्या होती है, नलिकाएं भी होती हैं। तो चलो एक नलिका को हम बाहर लेकर आते हैं। हम्म, इसमें नलिकाएं होती हैं, उसको बाहर लेकर आते हैं और देखते हैं, उसको टीएस काट के देखते हैं कि एक्चुअल में वो दिखती कैसे हैं। चलो जी, अब हम जानते हैं कि ये दो टाइप की होती हैं, ठीक है, एक होती है सर्टोली और एक क्या होती है, हम्म, नर जर्म कोशिका, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बनाते हैं भाई। लो भाई, फिर से गलत बन जाता है, कभी गोल तो होता ही नहीं है। फिर से ट्राई करते हैं गोल बनाने का, प्लीज इस बार बन जाना अच्छा सा गोल सा स्ट्रक्चर, फिर भी बेटर है, राइट है, फिर भी बेटर है ना, ठीक है, ठीक है। यहां पर क्या होता है, देखो यहां पर इस तरीके से ये स्ट्रक्चर मौजूद होते हैं। अभी बताऊंगी एक एक करके क्या होता है, ठीक है। ये ऐसे स्ट्रक्चर मौजूद होते हैं। ये क्या होती हैं, अपनी नर जर्म कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। ये क्या है, नर जर्म कोशिकाएं, इसको लिख देते हैं नर जर्म कोशिका। और खूब सारी होंगी तो क्या होंगी, कोशिकाएं। इसको क्या बोलेंगे अपन, स्पर्मेटोगोनियम, ठीक है। इसके द्वारा क्या हो रहा है, हम्म, इसके द्वारा शुक्राणु जनन होता है, हम्म, शुक्राणु का निर्माण होता है। चलो उसके बाद क्या होता है, इस तरीके से बीच में ऐसी संरचना होती है। ये संरचना क्या कहलाती है बच्चा पार्टी, बताओ जल्दी, संरचना क्या कहलाएगी, सर्टोलाई कहलाएगी, ठीक है। बातें करने से अच्छा है ना कि थोड़ा ध्यान दे लो बेटा, थोड़ा सा ध्यान दे लो ना, हम्म, क्यों नहीं सुनते हो आप लोग। चलो ये क्या है अपनी सरटोली, क्या है, सर्टोली कोशिका। ये क्या काम करती है भाई, ये पोषण कोशिका होती है। बेसिकली ये क्या होती है, पोषण कोशिका होती है ये, ठीक है। ये क्या हो गई, पोषण कोशिका हो गई। चलो ठीक है, अब क्या हुआ, ये जो पोषण कोशिका होती है क्या काम करती है भाई, शुक्राणु को पोषण देती है, शुक्राणु को पोषण देने का काम करती है ये, ठीक है, ओके। अब, अब क्या बचा भाई? हाँ, तो हमारी जो शुक्रजनक नलिकाएं होती हैं उसको अगर काटेंगे तो अंदर से हमें ऐसे दिखाई देती है ये, ठीक है। चलो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा और इसमें कुछ देखते हैं कि क्या कहना चाह रहा है। ये बोल रहा है कि जब एक नर होता है, कि मेल होता है, वो अपनी प्यूबर्टी पे आता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि भाई ये मेल है एक, ये क्या हुआ, अपनी प्यूबर्टी पे आया, ठीक है, मतलब मैच्योर होने को आ गया है। तो इस टाइम पे क्या होता है, इसमें जो हाइपोथैलेमस होता है ना, हाइपोथैलेमस, ठीक है, ये क्या होता है, इंक्रीज होने लग जाता है, मतलब बढ़ने लग जाता है। ये हाइपोथैलेमस क्या होगा, इंक्रीज होने लग जाता है, ठीक है। इंक्रीज होता है तो क्या करता है ये, हम्म, ये क्या करेगा, जो अपना गोनोडोट्रोपिक, ये क्या करेगा, जो गोनोडोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन होता है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, गोनोडोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन, ठीक है। ये क्या करेगा, जो पीयूष ग्रंथि होती है अपनी, हाँ, पीयूष, पीयूष ग्रंथि यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड, ये क्या करेगा यहाँ पर, ये जो होता है दो हार्मोन, ये इस पे वर्क करता है, हम्म, फिर क्या करता है, दो हार्मोन्स को रिलीज करता है ये। आ, कौन से कलर से दिखाएं, दो हार्मोन्स को रिलीज करेगा ये, ठीक है, ओके। कौन से दो हार्मोन्स होंगे, हम्म, बताओ, बोलो बोलो। ये क्या कर रहा है, मेल की प्यूबर्टी टाइम पे जो हाइपोथैलेमस होता है, ठीक है, वो इंक्रीज हो जाता है, किसकी वजह से, जीएनआरएच यानी गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन की वजह से क्या होता है, ये इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, हाइपोथैलेमस, ठीक है। उसकी वजह से क्या होता है, जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है वो दो हार्मोन्स रिलीज करती है, ठीक है। कौन से होते हैं दो हार्मोन्स, एक तो हो गया अपना एलएच, एक हो गया एफएसएच, ठीक है, दो हार्मोन्स हो गए। एलएच क्या होता है, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन, ठीक है, एलएच क्या हुआ, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन हुआ। और एफएसएच क्या हुआ भाई, फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग, स्टिमुलेटिंग स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है, ये हुआ, ठीक है। अब ये जो एलएच है ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, ये आपका आ, जो लीडिंग कोशिका होती है, ये क्या करेगा, आपका जो लीडिंग कोशिका होती है, हम्म, जो लीडिंग कोशिका है, ठीक है, लीडिंग कोशिका पर काम करता है ये, ठीक है। ये किस पे काम करेगा, लीडिंग कोशिका के ऊपर। बोल रहा है कि भाई मैं तेरे को नहीं छोड़ूंगा, तेरे को सिर्फ ते, तेरे मतलब तेरी सिर्फ मैं ही हेल्प करूंगा, मैं ही तेरा सच्चा दोस्त हूँ, ठीक है। तो ये सिर्फ और सिर्फ इस पे काम करेगा कि नहीं मैं तुझे कहीं और नहीं जाने दूंगा। बेस्ट फ्रेंड्स ऐसे होते हैं ना कि नहीं तू सिर्फ मेरा दोस्त है, है ना। ऐसा होता है ना कि हम लोग पॉजिटिव हो जाते हैं अपने दोस्तों के लिए कि नहीं तू मेरा दोस्त है तो तू किसी और का दोस्त नहीं रहेगा, ऐसा होता है। हम्म, तो ये भी वही कर रहा है। ये एलएच हार्मोन क्या बोल रहा है, एलएच क्या बोल रहा है कि नहीं तू मेरा दोस्त है, ठीक है, तेरी हेल्प सिर्फ मैं करूंगा। तो ये लीडिंग कोशिका के ऊपर काम करता है, जिससे क्या, जब क्या होता है कि एंड्रोजन हार्मोन सिक्रीट होता है उससे। तो यहाँ पे क्या होता है, जो एंड्रोजन हार्मोन होता है, एंड्रोजन हार्मोन जो होता है उसके सिक्रीशन की वजह से, इसके सिक्रीशन की वजह से क्या हो रहा है, शुक्राणुजनन क्रिया होती है। क्या होती है इसके सिक्रीशन की वजह से, शुक्राणु जनन की क्या हो रही है, क्रिया हो रही है, प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। ओके जी, ठीक है, शुक्राणुजनन की क्रिया हो गई है और ये क्या करेगा, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी रिलीज करेगा फिर, ठीक है, ओके, एंड्रोजन, ठीक है। तो इसने दो हार्मोन रिलीज किए, कौन से, एक तो एंड्रोजन हो गया, दूसरा क्या हो गया, टेस्टोस्टेरोन हो गया, ठीक है, ओके। चलो फिर क्या होता है भाई, हम्म, ये जो एफएसएच होता है इसका क्या काम होता है बेसिकली, ये बताओ आप। ओके, तो हमने क्या बोला, मैंने क्या पूछा कि एफएसएच का काम क्या है, ये बताओ पहले मुझे। मैंने ऑलरेडी आपको बताया था क्या काम है एफएसएच का। हम्म, ओके, तो चलो ठीक है, यहाँ लिख देती हूँ क्या काम है इसका भाई, सर्टोली कोशिका पर ये काम करता है, इतना काम है कि ये सिर्फ और सिर्फ किस पे वर्क करेगा, सर्टोली कोशिका पर, ठीक है, पर काम करता है।
ठीक, हम्म, तो ये क्या था हमारा शुक्र जनन यानी कि स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में ये थोड़ा बहुत था, ठीक है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एक्चुअली में यहाँ प्रोसेस क्या-क्या होती हैं। तो हमने क्या बात करी थी कि भाई अगर हम देखते हैं कि वृषण कोश को, हाँ ये रहा हमारा वृषण कोश, इसके अंदर क्या है वृषण, ये क्या है वृषण कोश, ठीक है, ये क्या है वृषण है इसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, इसको अगर काट के देखते हैं हम, इसको अगर काट के देखेंगे तो क्या होगा, तो भाई यहाँ पर नर जर्म कोशिका को देखोगे आप, ठीक है, नर जर्म कोशिका को देखोगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम स्पर्मेटोगोनिया, ठीक है, क्या बोला, स्पर्मेटोगोनिया बोला, जो क्या होता है टू एन होता है, ठीक है। ये क्या हुआ अपना टू एन हुआ, और यहाँ क्या होता है टू एन के साथ साथ फोर्टी सिक्स गुणसूत्र होते हैं, ठीक है, फोर्टी सिक्स गुणसूत्र मतलब कि क्रोमोसोम्स होते हैं फोर्टी सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो संख्या होती है उसमें बढ़ोतरी हो जाती है, यहाँ पर संख्या होती है उसमें बढ़ोतरी होती है। अब अगर किसी सेल में एकदम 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 उसके नंबर्स में इंक्रीमेंट हो रहा है तो क्या प्रोसेस हो सकता है उसके पीछे, क्या रीजन है उसके पीछे, जल्दी से बताओ कि क्यों होगा, बताओ जल्दी से। अरे समसूत्री विभाजन नहीं बताया था, हाँ, कि जब यहाँ पर समसूत्री विभाजन होगा, समसूत्री विभाजन होगा तो यहाँ पर इसकी ये टू एन ही रहेगा, ठीक है, टू एन रहेगा और साथ साथ क्या होगा, इसकी जो संख्या है उसमें क्या होगी, बढ़ोतरी हो जाएगी, इंक्रीमेंट हो जाएगा उसका। तो ये क्या बना लेगा यहाँ पर, आ, ये बना लेगा यहाँ पर प्राथमिक शुक्राणु, प्राथमिक शुक्राणु कोशिका का निर्माण करेगा ये यहाँ पर, ठीक है, प्राथमिक शुक्राणु कोशिका का निर्माण करेगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, ठीक है। अब यहाँ पे भी क्या होगा, इसका जो ये जो है ये क्या रहेगा, टू एन रहेगा यहाँ पे भी, ठीक है, यहाँ पे भी क्या रहेगा, ये टू एन रहेगा। अब यहाँ पर क्या होगा ये बताओ आप मुझे। अब हम जानते हैं कि भाई अर्धसूत्री विभाजन जो होता है वो दो प्रकार से होता है, एक प्रथम होता है, एक द्वितीय होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा कि अर्धसूत्री विभाजन होगा, अर्धसूत्री प्रथम, ठीक है, विभाजन, ठीक है, यहाँ उससे क्या होगा कि नंबर बहुत सारे हो जाएंगे। यहाँ पर जब जब यहाँ पर बहुत सारे नंबर्स हो जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अर्धसूत्री विभाजन हो जाएगा। और ये क्या बना लेगा फिर, अर्धसूत्री विभाजन होने के बाद, हाँ, द्वितीयक, द्वितीयक शुक्राणु कोशिका, कोशिका यानी कि सेकेंडरी, सेकेंडरी स्पर्मेटो, स्पर्मेटोसाइट, ठीक है। अब जब यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होगा तो बताओ ये टू एन रहेगा या एन हो जाएगा? हाँ, डिप्लॉइड या हैप्लॉइड? अरे भाई बताया था ना, फिर जब क्या होगा कि जब जहां पर सम मतलब जोड़ना और अर्ध मतलब आधा, तो यहाँ पे टू एन चल रहा था यानी कि सम चल रहा था, यहाँ पे अर्ध आया यानी कि एन रह गया। अभी क्लियर है, भूलना नहीं है बिल्कुल, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे प्रथम विभाजन तो हो गया, हम्म, यहाँ पे प्रथम विभाजन हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा, अर्धसूत्री, अर्धसूत्री द्वितक, हाँ, अर्धसूत्री द्वितक विभाजन, द्वितक मतलब सेकंड विभाजन, ठीक है। जब द्वितक विभाजन होगा तो ये क्या बनाएगा, शुक्राणु पशु का निर्माण करेगा, ठीक है। क्या करेगा ये, शुक्राणु पशु का निर्माण करेगा, शुक्राणु पशु पशु, ठीक है, का निर्माण करेगा, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्पर्मेटिड बोलते हैं, ठीक है, जिसको क्या बोला हमने, स्पर्मेटिड बोला, करेक्ट, बिल्कुल ठीक है जी। चलो यहाँ हो गया। अब यहाँ पर क्या होगा, शुक्राणु जो होते हैं ना, यहाँ पर अपने स्पर्म्स कैसे होते हैं बताओ, अपने स्पर्म्स इस तरीके से होते हैं, ये तो थोड़ा मोटा बन गया, ऐसे करके ऐसे होते हैं ये स्पर्म्स जो होते हैं, ठीक है, इस तरीके से होते हैं। कैसे होते हैं, अपने इतने खूबसूरत से होते हैं ये। लेकिन यहाँ पर क्या होते हैं, ये शुक्र, शुक्राणु पशु पशु होते हैं, तो यहाँ पर ये कैसे होते हैं, ऐसे गोल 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 स्ट्रक्चर में मौजूद होते हैं, ठीक है। अब इस शुक्राणु पशु के बाद क्या होता है, इसके बाद क्या होता है, शुक्रजनन क्रिया होती है। यहाँ पर क्या हो रही है, शुक्रजनन क्रिया हो रही है यहाँ पर, यहाँ क्या हो रही है? शुक्र जनन क्रिया, ठीक है। अब ये जो शुक्र जनन क्रिया हो रही है, इससे क्या हो रहा है? हाँ, इसी से शुक्राणु का निर्माण हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया? शुक्राणु का निर्माण हो गया, शुक्राणु यानी कि स्पर्म, ठीक है, इसी से शुक्राणु का निर्माण हो गया यहाँ पे। ओके, तो चलो इसको वापस चलते हैं और उस डायग्राम में समझने की कोशिश करते हैं कि ये डायग्राम क्या कह रहा है, ठीक है, कि हमने इसमें क्या पढ़ा है एक्चुअल में यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आया था कि क्या था, तो इसी डायग्राम को, इसी डायग्राम को कि जो नर जन्म कोशिका और सर्टोली कोशिका को है, इनको हमने वहां पे बाहर एक फ्लो चार्ट में समझा है यहाँ पर कि नर जन्म कोशिका थी, वहां पे क्या हुआ, समसूत्री विभाजन हो गया भाई, उससे प्राथमिक शुक्राणु कोशिका बन गई, ठीक है। ये कोशिका कैसी थी? ये ऐसी थी, ठीक है, नर जन्म कोशिका। जब यहाँ समसूत्री विभाजन हुआ तो क्या हुआ, ये दो, ये दो में बन गई, ठीक है। अब ये समसूत्री विभाजन होने के बाद क्या हुआ यहाँ पे बेटा, हाँ, समसूत्री के होने के बाद यहाँ अर्धसूत्री प्रथम हुआ, ठीक है। तो यानी कि ये जो कोशिका थी ये दो में बट गई, ये जो कोशिका थी ये दो में बट गई, अर्धसूत्री प्रथम में ये हुआ। फिर यहाँ पर अर्धसूत्री द्वितीयक हुआ, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, अर्धसूत्री द्वितीयक हुआ। तो ये जो कोशिकाएं थी फिर ये दो में बट गई, ये दो में बट गई, ये दो में बट गई, ये दो में और ये दो में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी क्या बनी थी, द्वितीयक शुक्राणु कोशिका बनी थी, ठीक है। जब यहाँ पे द्वितीयक शुक्राणु कोशिका बनी थी, फिर से द्वितीयक विभाजन हुआ तो ये क्या बन गई हमारी, शुक्राणु पशु बनी। ये क्या बनी, शुक्राणु पशु बनी। फिर यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर शुक्र जनन क्रिया हुई, ठीक है, यहाँ पर शुक्र जनन क्रिया हुई और उस शुक्र जनन क्रिया के वजह से क्या हुआ, यहाँ पे शुक्राणु का निर्माण हुआ, यानी कि स्पर्म बना यहाँ पर। करेक्ट, बिल्कुल, यहाँ तक कोई डाउट नहीं ना? और डाउट होता तो अपने को क्या करना है, Doubtnut करना है, क्योंकि हम यही मिलेंगे आपको और कहीं नहीं जाना है आपको, यहीं पे वापस आना है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, चलो इसके बाद, चलो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये हमसे क्या कहना चाहता है। तो ये हमको बोल रहा है कि भाई वृषण में अपरिपक्व नर जर्म कोशिकाएं, नर जर्म कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, वो जर्म्स वाला जर्म मत समझ लेना, ठीक है। हम्म, हमने वो देख लिया ऑलरेडी। फिर ये कह रहा है कि शुक्र जनन द्वारा शुक्राणु उत्पन्न करता है, ठीक है, ये भी हमको पता है, जो कि किशोर अवस्था के समय शुरू हो जाती है। जब किशोर अवस्था शुरू होती है ना, तो ये जो शुक्र जनन होती है उसकी प्रोसेस वहीं से शुरू हो जाती है। स्पर्म्स की बनने की प्रोसेस हमारे एडोलसेंस की एज में आते हैं 11 से 19 साल, 11 से जैसे आपने क्रॉस करोगे तो ये प्रोसेस शुरू हो जाती है। डिफरेंस कैसे पता चलता है कि अच्छा ये प्रोसेस हमारे अंदर शुरू हो गई? मेल्स में क्या होता है कि दाढ़ी मूछें आ जाती हैं, आवाज भारी हो जाती है, ठीक है, मसल्स आ जाती हैं, है, और लंबाई बढ़ जाती है अचानक से। तो ये सब एक साइन होता है कि अब आपके अंदर क्या हो रहा है, चेंजेस शुरू हो गए हैं, ठीक है। कैसे चेंजेस? कि भाई अब आपके अंदर स्पर्म्स बनने की प्रोसेस स्टार्ट हो गई है। हम्म शुक्र जनन नलिकाओं के भीतरी भित्ति में उपस्थित शुक्राणुजनन समसूत्री विभाजन द्वारा संख्या में वृद्धि करते हैं, बताया था। हाँ, हम्म हर एक शुक्राणुजनन द्विगुणित होता है, यानी कि टू एन होता है, हमने बात करी थी, है ना, कि टू एन हो गया। इसमें 46 गुणसूत्र होते हैं, हमने ये भी बात करी थी। हम्म चलो अब आता है शुक्राणु जनन पर हार्मोन का हार्मोन का नियंत्रण यानी कि कंट्रोल, ठीक है, ओके। चलो अब ये कब होता है मेल में? ये होता है जब मेल रिप्रोडक्टिव स्टेज में पहुंचता है, मतलब कि वो अब इस लायक है कि वो प्रजनन कर सकता है, ठीक है, रिप्रोडक्टिव स्टेज है, ठीक है, तो ये तब शुरू होता है। तो हमने क्या बात करी थी कि भाई यहाँ पे क्या होता है, हाइपोथैलेमस, ठीक है, हाइपोथैलेमस इस इस पे किसकी वजह से, G N R H gonadotropin release hormone की वजह से ये जो है हाइपोथैलेमस क्या होता है, बढ़ जाता है, है ना। हमने यही बात करी थी कि इंक्रीज हो जाता है। अब क्या होगा, जब ये इंक्रीज होता है, ठीक, तो किस पे असर पड़ता है, जब ये हाइपोथैलेमस इंक्रीज हो जाएगा इस जीएनआरएच की वजह से, तो ये किस पे असर डालेगा, पीयूष ग्रंथि पे, यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड पे, ठीक है। ये डालेगा पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, ठीक है, पीयूष ग्रंथि पे क्या करेगा, ये असर डालेगा। फिर जब ये पीयूष ग्रंथि पे असर डालेगा तो ये क्या करेगी, ये दो हार्मोन सिक्रीट करेगी। हम्म ये दो हार्मोन सिक्रीट करेगी, ठीक है। ये हम ऑलरेडी इसके ऊपर डिस्कशन कर चुके हैं। पहला कौन सा होता है, एलएच होता है, है ना, ठीक है। दूसरा कौन सा होता है, एफएसएच। इसके बारे में ज्यादा नहीं बताऊंगी, वापस वीडियो में जाओ और देखो, क्योंकि मुझे भी देखना है कि आप लोग कितना सोच रहे हो, कितना समझ रहे हो, कितना ध्यान दे रहे हो कि मैं क्या बोल रही हूँ और क्या पढ़ा रही हूँ। ओके, हम्म अब ये जो एलएच होता है क्या करता है, ये जो लीडिंग कोशिका होती है उसके ऊपर काम करता है। हम्म ये क्या करता है, जो लीडिंग कोशिका है, लीडिंग कोशिका है उस पर क्या करता है, काम करता है, ठीक है। उस पर काम करेगा तो क्या होगा, दो हार्मोन बनेंगे, ठीक है, कौन से, एंड्रोजन, ठीक है, और दूसरा क्या है, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, एंड्रोजन और टेस्टोस्टेरोन, ठीक। अगर हम एफएसएच की बात करते हैं तो मैंने बताया था पहले भी कि भाई ये इसका काम क्या है, सर्टोली, सर्टोली कोशिका पे काम करता है ये, बस बस इसका इतना काम है। हम्म ओके, थोड़ी तो मेहनत का फल दे दिया करो यार, थोड़े तो रिप्लाई कर दिया करो। चैटिंग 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 चलती रहती है बस। हम्म चलो ओके, अगर हम आज को आगे बढ़ाते हैं तो देखो जो लीडिंग कोशिकाएं टेस्टोस्टेरोन हार्मोन स्रावित करती हैं जिसकी आवश्यकता शुक्राणु जनन में होती है। यहाँ पर देखो अभी हमने क्या किया, इन्होंने क्या किया, ये बोला ना टेस्टोस्टेरोन यहाँ पे सिक्रीट कर रही है ये, ठीक है। लीडिंग कोशिका क्या दो हार्मोन कर रही है, एंड्रोजन और टेस्टोस्टेरोन। तो ये जो टेस्टोस्टेरोन है ये किसमें हेल्प कर रहा है, यहाँ देखो शुक्राणु जनन में, ठीक है। चलो पिट्यूटरी ग्रंथि, ठीक है, यानी कि अपनी पीयूष ग्रंथि जो होती है वो क्या करती है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन यानी कि एलएच और फॉलिकल, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को स्रावित करती है, यानी कि सिक्रीट करती है, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन, एलएच और एफएसएच हार्मोन के नियंत्रण में शुक्राणु जनन की प्रक्रिया संपन्न होती है। हम्म एफएसएच तथा टेस्टोस्टेरोन के नियंत्रण में सर्टोली की को-, अ, सर्टोली कोशि-, कोशिकाएं एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन का स्राव करती है, यानी कि उसको सिक्रीट करती है, ठीक है, जो शुक्र जनन नलिकाओं के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की सांद्रता को बढ़ा देते हैं, मतलब उसकी कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज कर देते हैं। कहां पर? शुक्र जनन नलिकाओं में कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज कर देते हैं। एफएसएच क्या करता है, सीधे शुक्राणु कोशिका जनन कोशिका जन को प्रभावित कर शुक्राणु बनाता है और इस क्रिया को प्रभावशाली बनाने में जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है ये क्या करता है, सहयोग करता है। हम्म ओके, चलो इसके बाद क्या आता है, शुक्राणु की संरचना, यानी कि हम फाइनली अपने स्पर्म के ऊपर आ गए हैं। तो हमारा स्पर्म कैसे दिखता है भाई, बहुत खूबसूरत सा होता है, बनाने की कोशिश करते हैं, पहले ही उसका स्ट्रक्चर खराब हो गया, सोच रहा होगा मुझे कितने बुरे तरीके से बना रहे हैं। हाँ, इतना बुरा तो नहीं बनाते, ये इस तरीके से होता है, ठीक है, ठीक है।
ये ओके, ये हो गया हमारे स्पर्म, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है भाई, हम्म, इसके अंदर क्या होता है, इसकी जो आउटर कवरिंग होती है, पूरा जो होता है ना, ये पूरा का पूरा किससे ढका हुआ होता है, ये पूरा इसके बाहर एक लेयर होती है, ढका हुआ होता है उस लेयर को, लेयर से, जिसको हम क्या बोलते हैं, इस लेयर का नाम क्या होता है, प्लाज्मा झिल्ली से, ठीक है। कहाँ लिख दूं, प्लाज्मा झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली या मेम्ब्रेन से ढका हुआ होता है, पूरी बॉडी ढकी हुई बॉडी होती है, ठीक है। अब इसके तीन पार्ट होते हैं, एक, दो, तीन, ठीक है। पहला पार्ट क्या होता है इसका, सिर, यानी कि अपना हेड पार्ट हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, सिर, ठीक है। ये आ गया अपना मिडल पीस, मिडल पीस आ गया, जिसको हम क्या बोलते हैं, मध्य खंड, ठीक है। और लास्ट में क्या आ गया, टेल, यानी कि पूंछ, पूंछ भी बोलते हैं, पुंछ भी बोलते हैं, ठीक है। ये आ गया। उसके बाद क्या होता है भाई, सबसे ऊपर एक संरचना होती है, ठीक है। ये जो संरचना है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं अपन, इसको बोलेंगे, मुझे दिख रहा है या आपको भी दिख रहा है ये, इसको क्या बोलेंगे, अग्रीन, अग्रिंडक, ठीक है, यही बोलते हैं, यानी कि एक्रोसोम, है ना, यानी कि एक्रोसोम। ओके, अरे यार रेड से लिख देना इसलिए नहीं दिख रहा। क्या होता है ये, अग्रिंडक यानी कि एक्रोसोम, एक्रोसोम, ठीक है, ये हो गया। ये चीज क्या कहलाती है, ये कहलाती है ग्रीवा, यानी कि इसकी नेक, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पे हम कलर चेंज करके दिखाते हैं। इसके अंदर इस तरीके से होता है, ठीक है, जो दिखता तो हमें ऐसे है, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में ये कैसे दिखाई देगा, ये ऐसे करके ऐसी संरचना होती है ये। चलो ऐसा ही बना देते हैं, फिर आप बोलोगे मैम दो दो चीजें हैं हमको समझ में नहीं आ रही है, तो आप इजी वे में ही समझ लो। ऐसे करके ये ऐसे आ जाता है, ऐसे आ जाता है। ये कौन सी संरचना होती है बताओ, कौन सी संरचना है ये? हम्म, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। ये क्या काम करता है? स्पर्म को एनर्जी देता है। स्पर्म को क्या कर रहा है? एनर्जी, यानी कि ऊर्जा दे रहा है। चलो ये हो गया हमारा, इसका इतना ही काम है। अब ये जो पूंछ है, इस पूंछ का क्या काम है? हुँ? ये जो एक्रोसोम है ये क्या काम करता है? इसमें एक एंजाइम होता है आगे, ठीक है, वो क्या करता है, वो जब ये मादा युग्मक यानी कि एग के पास जाता है तो ये उसमें जब उसको पेनिट्रेट करता है तो ये वाला जो हिस्सा होता है, यहाँ पे जो एंजाइम होता है वो उसको ब्रेक करने में हेल्प करता है यहाँ पर एक्रोसोम में, ठीक है। ये वाला पोर्शन जो हो गया माइटोकॉन्ड्रिया वाला, ये क्या कर रहा है, इसकी बॉडी को एनर्जी दे रहा है, ऊर्जा दे रहा है। अब बचा हमारा टेल। टेल क्या करता है भाई? टेल इसकी हेल्प करता है। टेल किसमें हेल्प कर रहा है? इसकी गति में हेल्प कर रहा है, ठीक है, और दिशा में हेल्प कर रहा है, ठीक है, गतिमान बना रहा है इसको और दिशा दिखा रहा है कि भाई तुझे यहाँ जाना है या वहाँ जाना है, ठीक है। चलो ये हमारा इसका स्ट्रक्चर हो गया है। हम्म, और इसमें एक केंद्रक भी होता है, केंद्रक भी होता है, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये जो ये जो होता है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? केंद्रक, ये भी लिख देती हूँ। ये क्या होता है? अगुणित होता है, ठीक है। ये केंद्रक क्या है? अगुणित है। ओके, आगे बढ़े, चलो थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। अब ये हमसे क्या कहना चाह रहा है, तो ये कह रहा है प्रत्येक शुक्राणु के निम्नलिखित भाग होते हैं। हमने पढ़ लिया, तीन मेन पार्ट है इसके। पहला कौन सा है? सर। प्रत्येक शुक्राणु के सर में एक लंबा अगुणित केंद्रक होता है, जो हमने देख लिया। अग्रभाग में टोपी जैसा एक्रोसोम होता है, ये भी हमने पढ़ा कि वहां एक्रोसोम पाया जाता है। एक्रोसोम द्वारा स्पर्म लाइसिन नामक एक प्रोटीन युक्त एंजाइम होता है। मैंने क्या बात करी थी, एंजाइम होता है ना, क्या नाम है उसका? स्पर्म लाइसिन, ठीक है।
ये क्या करता है, ये सीक्रेट सीक्रेट करता है जब निषेचन के समय अंडाणु के कवच को तोड़कर उसके अंदर प्रवेश करने में सहायता करता है। मैंने क्या बताया था, जब जो एग होता है, ठीक है, जो फीमेल गैमीट है, जब उसको ब्रेक करना होगा, फाड़ना होगा, तब ये एंजाइम क्या करता है, हेल्प करता है, ठीक है। दूसरा क्या आ गया अपना, मध्य भाग आ गया, यानी कि मध्य खंड बोल दो, मध्य भाग बोल दो, जिसको मिडिल पीस बोला हमने। शुक्राणु के मध्य भाग में माइटोकॉन्ड्रिया होता है, हमने देखा था अभी, ठीक है, जो निषेचन के समय शुक्राणु को गति प्रदान करने के लिए आवश्यक ऊर्जा देता है। भाई जब एनर्जी नहीं होगी तो बेचारा क्या करेगा, हाँ वो तो ऐसे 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 चलेगा ना, उसको तो एकदम फुर्र जाना है ना, है ना। चलो, शुक्राणु के मध्य भाग में आगे की ओर एक सकरा गर्दन यानी कि ग्रीवा होता है, ग्रीवा बताया था मैंने अभी, हाँ, जिसमें क्या होता है, दो सेंट्रियोल स्थित होते हैं, उसमें क्या होता है, दो सेंट्रियोल होते हैं, ठीक है। चलो दो भाग पढ़ लिए। तीसरा क्या है भाई, पूंछ या टेल। तो कोशिका द्रव्य से बना हुआ ये एक लंबा रचना होता है, किंतु इसके अंतिम भाग में कोशिका द्रव्य का अभाव होता है। पूरी टेल में होगा, लेकिन जब एंड में पहुंचेंगे ना तो वहां पे नहीं होगा। मध्य भाग में माइक्रो माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए एक्सोनिम होता है जो पूंछ से बाहर निकलता निकला रहता है। हम्म चलायमान शुक्राणु पूंछ की सहायता से तरल माध्यम में गति करते हैं। मैंने बता दिया था कि भाई ये गति के काम में आता है और दिशा के काम में आता है। तो भाई हमने क्या किया है, ये पूरा आज कंप्लीट कर लिया है अपने तीन टॉपिक जिनके बारे में हमने बात की थी। कौन से कौन से थे, भूल गए हो? यहाँ तक पहुंचते पहुंचते मेरी मेहनत पे पानी फेर दिया बिल्कुल। लिख के बताओ कौन से थे वो तीन टॉपिक जो हमने पढ़े हैं अभी, जल्दी बताओ। हम्म चलो, सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, मेमोरी ग्लैंड पढ़ा, स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ा, हाँ, और गैमेटोजेनेसिस, तीन चीजें पढ़ी हमने, ठीक है। इन तीन चीजों के बारे में हमने फुल पढ़ लिया है। और इसके साथ साथ मैं उम्मीद भी करती हूँ कि भाई यहाँ तक पहुंचे तो आपको समझ में भी आया होगा, और नहीं समझ में आया है तो फिर से क्लास में वापस जाओ और देखो कि एक्चुअल में हमने क्या बात करी है। इसमें कुछ ऐसा टफ नहीं था कि आपको समझ में ना आया हो, है ना, क्योंकि मैंने अपनी तरफ से पूरी हंड्रेड परसेंट कोशिश करी है समझाने की, और इससे आसान तरीके से क्या समझाऊं। तो बच्चा पार्टी, अब ज्यादा बोर होने की जरूरत नहीं है, खुश हो जाओ, क्लास खत्म होने का टाइम आ गया है, ठीक है। लेकिन मैं जा तो रही हूँ, वापस आऊंगी एक नए और टॉपिक के साथ, ठीक है। फिर से हम अपनी क्लास एक नए तरीके से स्टार्ट करेंगे, और रिवीजन जो कर लेना है वो कर लेना, because जो रिकैप होगा उसमें मैं पूछूंगी कि हमने क्या पढ़ा। हम्म ओके बच्चा पार्टी, चलते हैं, मिलते हैं अपनी नई क्लास में, मतलब एक और क्लास में जहां पर नया टॉपिक लेकर आएंगे। तब तक आप लोग खुश रहिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए और खूब सारी मस्ती करिए और खूब सारी पढ़ाई करिए, ठीक है। चलो बाय बाय, मिलते हैं अगले क्लास में, बाय।